कि हाल चाल वदिया हो सारे चलो जी बहुत बढ़िया स्टार्ट करें नी क्लास फिर लास्ट क्लास में कोई भी डाउट किसी को कोई भी डाउट लास्ट क्लास में कोई डाउट को नहीं है चलो एक बार ऐसा करते हैं फटा फट से ना रिवीजन कर लेते हैं लास्ट क्लास में हमने क्या क्या किया था देन उसके बाद फिर आज की क्लास टार्ट करेंगे एक बार चक करते हैं लास्ट क्लास का लास्ट क्ला था ठीक है निए एक बार चेक करते हैं फड़ावट से अगर मैं टेक्सेशन की बात करूँगा तो मैंने का था कि आपके CA इंटरगार स्लेवर्स होगा ना उसमें दो पाइट हमारे कवर होंगे एक तो मैंने का था कि ढारेक्स होगा and second जो होगा वो indirect tax होगा डारेक्स हमारे एक्जाम में 60 marks का है आईडट हमारे एक्जाम में 40 marks का है और डारेक्स में आपके दो टूपी कवर होंगे एक तो income tax कवर होगा and second international taxation जो हुमारे लेबस का पार्ट नहीं है उसको हम CA final में जाके discuss करेंगे और फिर income tax हमारे exam में 60 marks का है सारा paper subjective नहीं है सारा paper objective नहीं है 42 marks का subjective होगा and 18 marks का जोगा objective होगा अचा objective question जो होंगे न वो एक number के भी आएंगे और दो number के भी आएंगे कुछ question एक number के भी होंगे कुछ question जो होंगे वो दो number के भी होंगे उसके बाद अगर मैं IDT की बात करूंगा उसमें mainly दो चीज़े cover होती है एक तो GST और second custom again custom हमारे slabers का पार्ट नहीं है वो CA final में discuss करेंगे GST हमारे slabers का पार्ट है 40 marks का है और इस 40 marks में से 28 marks का subjective होगा and then 12 marks का जो होगा वो हमारा क्या होगा objective होगा ठीक है इट मींज करक्स का निकल के आ रहा है कि 70 marks के हमें बड़े-बड़े question solve करने होंगे और 30 number के हमें objective question solve करने होंगे में करक्स आपका ये निकल के आ रहा है ये तो हो गया कि हमारे slabers का overview कि direct text में क्या पढ़ने को मिलेगा और IDT में क्या पढ़ने को मिलेगा उसके बाद second जो सबसे main point था ना यहाँ पर मैंने का था कि आपने सुनोगों कि taxation में काफी सारे change आते है अब कौन कौन सी amendments हमारे exam में applicable होंगी main मुद्ध ये है तो government ये बात कहती है कि अगर आपके exam May 22 में हो या November 22 में हो या November 22 में हो ये doesn't matter क्योंकि दोनों में same amendments applicable होती है अगर मुझे May 22 में exam देने है या अगर मुझे November 22 में exam देने है दोनों में same amendment applicable होंगी income tax की बात करूँगा मुझे फड़ा फड़ा से answer देना जी अब income tax में जो हमारा budget 2021 है वो applicable होगा ये 22 applicable होगा 21 applicable होगा इट मिस वैसे हमारे exam 22 में उस साल भी budget आएगा उसमें भी changes होंगे बट वो changes हमारे exam में applicable नी होगे इट मिस इस साल में जो budget था उसमें जितने भी changes थे वो सारे changes हमारे exam में applicable होगे अगले साल के changes हमारे exam में applicable नी होगे इट मिस यहाँ पे finance act मैंने का था कि 21 applicable होगा अच्छा एक बात और बता ना finance act 21 तो आएगा इट मिस budget 21 तो हमारे syllabus में cover होगा and second मैंने का था notifications एक बात सोच के वहला notification जो होगी जिस दिन हमारे exam होगे उसे एक दिन पहले की applicable होगी या 6 महीने पहले की applicable होगी इट मिस अगर हमारे exam में में हैं तो institute यह बात कहता है कि 31st October तक की जितनी notification होगी वो हमें करके चलने हैं उसके बाद कि हमें कुछ नहीं करने हैं आज मारा 25th September मेरे खाल से हैं तो 30 September एक मला आपका अगला महीना होगा 31st October तक के चेन हमें करने हैं उसके बाद का कोई भी change अगर practical life में होगा वो May 22 में applicable नहीं होगा और अगर मैं November 22 की बात करूँगा Finance Act तो same ही applicable होगा बट फरक किस में आ जाएगा notification में उसमें फरक क्या आएगा कि जिनके exam November 22 में होगे उनके exam में 30 April तक की notification आएगे ठीक है नहीं और same pattern GST के अंदर भी applicable होगा जी GST के अंदर भी क्या होगा Finance Act 21 मलब budget 21 applicable होगा और notification 31 October तक ये सारी बाते हम लास्ट क्लास में डिसकस कर चुगे भी फिर मैंने का था कि कुछ terms ऐसी हैं जो practical life में tax में काफी जादा आएगे जब हम slaybers करेंगे उन terms को मुने थोड़ा वो समझा था ठीक है रही एक बार फड़ा पड़ से मुझे revision करा दो जी अगर मैं सबसे बहले बात करूँगा tax planning, tax avoidance और tax evasion ये तीन main terms हमारे सामने निकल के आ रही है आपने practical life में काफी बार नाम भी सुना होगा कि लोग tax planning करते हैं अवोईडेंस करते हैं इवेजन करते हैं तो उन्हें सोच के बताना अगर मैं tax planning की बात करूँगा तो tax planning का मतलब पहले बताओ tax planning का मतलब क्यों होता है tax बढ़ाना या tax कम करना avoidance से भी क्या होगा बढ़ेगा या कम होगा evasion से भी क्या होगा बड़ेगा या कम होगा it means ان 3 के टेक्स कम होगा अब मुझे फटावट से पोल देना अगर मैं planning की बात करौह। मानलो किसी CEE ने बोला कि मैंने tax की planning की है तो planning का मतलब क्या होगा उसने legal तरीका follow तरीका legal तरीका means कौण सा कि हमने खुद वो select किया या government नहीं हमें बता दिया government नहीं हमें बता दिया example मैंने आपको कल कही सार दिये थे LIC करवा लिया आपने health insurance करवाया आपने सुनागा लोग PPF के अंदर पैसा contribute करते हैं ठीक है लोग FD करवाते हैं उन सब का government हमें benefit देती है उस benefit को यूज करके जब tax कम होगा वो planning में cover हो जाएगा second फिर क्या निकल क्या गह रही avoidance अचा avoidance भी क्या होगा legal होगा या illegal होगा legal होगा अब इसमें legal सोच के बोलना legal तरीका क्या कि government ने हमें बताया या हमने low में loophole ढूंडे हमने low में loophole ढूंडे loophole का मतलब क्या होता है आप सब जानते हो अचा मैं आपको इक शीज दिखाता हूँ यह आपका ना देखो income tax act है यह आपका income tax act है जिसको base बना के हम पढ़ेंगे यह लगा लो यह आपकी गीता है इसके लावा ना कुछ भी नहीं है किसी भी author की book में गलती हो सकती है इसमें गलती नहीं हो सकती life में जब भी आपको doubt आएगा कि सर मुझे यहाँ पर problem हो रही है तो किसी author की book मत देखना act देखना और यह act आपको वैसे google के उपर ही मिल जाएगा आपको मैं website खोल के दिखा दूँगा इंकम टेक्स वालों की कि GST का act आप कैसे डाउनलोड कर सकते हो इंकम टेक्स में कैसे वह आप डाउनलोड करके रख सकते हो ऐसा मैं क्यूं कह रहा हूं क्योंकि problem क्यों कि जैसे हम आगे बढ़ेंगे आपको कि सर इस section में यह problem लग रही है तो यह आपकी में लगालो गीता है सेम GST का भी एक्ट है और सेम इंकम टेक्स का भी है अब सुना ध्यान से मैं कहना क्या चा रहा हूं अब जैसे मालो यह एक्ट बना हुए यह पूरा का पूरा इंकम टेक्स एक्ट है ऐसे ही सेम GST भी होगा मेरा question है इस एक्ट को बनाने वाली कोन है रही finance ministry है अचा जिसने भी एक्ट बनाया होगा वो तो सब जानते है कि ओवेसी बात है वो हमारे डैसे ही लोग होंगे ठीक है ओवेसे बात हमारे से लोग होंगे बट इस एक्ट में ने कुछ गल्ती है और वो गल्ती पहचानने वाला कोन होगा वो CAE होंगे मालो फॉर एक्जामपल एक प्रोविजन हमने पढ़ा उस प्रोविजन को पढ़ने के बात उसकी double interpretation आ रही है एक interpretation तो ऐसी है जो लोग मेकर लिखने के टाइम उन्होंने सोच रहा था कि हम इस तरह से लिख रहे हैं और second interpretation क्या है जो हमने खुद निकाली है अच्छा problem क्यों आ रही है क्योंकि मालो बीच में ना वो कई कोमा लगाना भूल गए फूल स्टोप लगाना भूल गए ठीकरी मालब उसको कुछ मालब कोई प्रोव्लम उसके अंदर create हो गई अगर मालो उस problem को मैं धून एक बाद जो interpretation हमने ली उससे क्या हराहा है इस लाइनों को पड़ से कोशनेरी इस लाइनों को पढ़के ही मैंने टेक्स कम किया तो मैंने लीगल तरीका फोलो किया illegal तरीका फोलो किया, legal तरीका, अब अगर government कला के मुझे बोले, हाँ भई विवेक, कि तुने टेक्स कैसे कम कर दिया, मैं कर यह आपका लोही मैंने पढ़ा है, उसको पढ़के मैंने टेक्स कम किये, तो लो बनाने वाले कहते हैं, हमारी intention तो लो बनाने की यह नहीं थी, मैं कह कहना चाते हैं कि हम कहना चाहरे हैं, रोको मत जाने दो, महला double interpretation आ गई न, तो मेरी interpretation अलग हो सकती है, आप के अलग हो सकती है, उसके बेस पे क्या हो गया, टेक्स कम हो गया, तो government कहती है, उसको evasion में कवर निकरोगे, avoidance में कवर करोगे, तो मुझे last time फटा फट से बोल दो प्लैनिंग और avoidance, दोनों के अंदर में फरक बताओ, planning क्या है, लीगल या इलीगल, लीगल, लीगल, अगर सारे देंगे तो game खिलने का मज़ा आएगा, ठीक है, दुबारा से, planning क्या है, लीगल या इलीगल, avoidance क्या है, लीगल या इलीगल, क्या दोनों same pattern है या अलग लग में cover हो जाएगा, फिर एक cover होगा जी, evasion, evasion तो आप सब जानते हो, evasion का मतलब क्या है रही, चोरी, tax की चोरी आपने की है, government खोबचे में लेके जाएगी, आपको जेल में भेज देगी, obvious सी बात अगर आपने चोरी किया, चोरी करने के कई तरीके होते है, मैंने कल भी कहा लांका है, वह मैंने जादा की expenditure अगर आपने ज्ञादा दिखा दिये, मेरा खर्चा एक लाकर पे कहा है, मैंने थो लाकर पे जखा दिया, अचा एक बच्चे का मेरे हर पर डाउट आये था, बच्चे यह बात कहते हैं कि सर क्या मार्किट में नकली बील मिल जाते है, सब सब भी सिर सिक्वेंस में बिल नहीं काटते हैं आपको भी चेक करना पहला बिल नंबर दूसरा तीसरा चोथा पांच बार बीच में दौ ब्लेंक चोड़ देंगे फिर अगला बिलकाटिंग क्यों क्यों अगर 20 में कुई बिलकाट वाने के लिए एक के सबस्क्राइब यही तो इवेजन और है क्या इन तीनों से ही tax कम होगा बट tax कम करने के तरीके अलग लग होगे planning लिगल है avoidance भी लिगल है बट यह तरीका क्या होगा illegal होगा ठीक है उसके बाद फिर tax management जी management का मतलब क्या होगा tax कम करना या compliance पूरे करना compliance पूरे करना example के तोर पर याद करो मैंने कल कहा था हाँ example के तोर पर ITR जो हम return file करते हैं अब सोचके बोला अगर income tax की return file हमें करनी है तो return file करने की date होती है ठीक है अच्छा वैसे किसी को पता है कि return file करने की date क्या होती है मैं नहीं कह रहा है कि आप मैं सिरफ normal तुका मार दो 31st March चलो 31st July चलो 30th June और किसी को कोई idea तुका ही मारना है सर मैं यह नहीं कह रहा है पता है आपको तुका ही मार दो की हाँ सर हमारे कोडिंग ना return file करने की date होती होगी 31st January चलो इधर सुना ध्यान से return file करने की आपकी दो date होती है इसको मागे रहा के discuss करेंगे अच्छा पहले एक बार यह बताओ सबने यह तो सुना ना लोग return file करती है आपने घर में कभी पापा की मूँ से कभी अब जब भी बात होगी ना कि मुझे income tax k return file करनी है तो ऐसा नहीं कभी भी फाइल कर दो बही जब मेरे मिरे मन में अया कि मुझे return कन is रिटरन फाइल कर ले एक सब्सक्राइब कि और था और फारविटी bağιο को हुआइक लोगों के लिए मिर्न टास धेमर mitäliga फिर्टी कीaggio करूँगा ना ये डेट होती है कंपनी या ऐसे लोग जिनका ओडिट कंपल सरी होता है आपने शायद कभी एक बड़ सुनागा ओडिट अब सोच के बोलना हम जब सीए कर रहे हैं तो सीए करने के बाद नोर्मली हमें करना क्या है ओडिट तो करने आप जब ट्रीनिंग करोग जैसे मालो आपके फादर हैं रिलेटीव हैं उनका नोर्मली ओडिट कंपल सरी होता अब बच्चा कहते है सरो डिट करवाने की भी तो कोई लिमीट होती होगी animals होगा उसकी बीएक लिमीट है कि अगर आपकी टर्णवर इस स्पैसिफऑइड वैल्यू से उपर होगी त तो नहीं होगा बड़ अभी उस बात पर नहीं हम जा रहे बस आपको ध्याना करें कि दो आपकी ड्यूडेट है एक तो जुलाई होती है और एक 31st अच्छा कोई बताएगा यह साल हमारा शुरू कहां से हुआ होगा फाइनेंशल यह मलब जो हमारा है स्टार्ट कहां से होगा फर्स्ट एप्रेल 2021 यह बात तो कलियर है और एक ओल्वेज यह बात अपने दिमार्ग में लेके चलना कि इन्कम टेक्स हो चाहिए नॉर्मली जीएस्टी हो इसमें फाइनेंशल यह फोलो करते हैं एकांट्स में आप कई बार कैलेंडर जबलेंडर की बात करूंगा ना तो इर मींज फाइनेंशल यह बाद ध्यान देना यह बार तो clear है आप सुना ध्यान से आज हमारी 25 सेप्टमबर है मतलब चांदनी कह रही है सर इस साल extend हो गई है 31 दिसंबर तक हाँ बिल्कुल extend हो गई है बट एक मैं answer दो चांदनी का question आया है कि सर इस बार extend हो गई है 31 दिसंबर तक तो जितनी भी extension होती है due date की वो हमारे exam के आप खुछ सोचना extension तो daily based पर हो रही है तो जो एक्ट में लिखी है due date वो हमारे exam के लिए applicable है ठीकरी तो जो आपका भी news में सुनोगे भी ने extension हो गई due date बढ़ गई वो हमारे किसी काम की नहीं हमारे कौन से काम की होती है जो एक्ट में लिखी है ठीकरी चलो इधर सुना द अंसर देते रहो थोड़े थोड़े बस 31st March 2022 ये बात क्लिए है बलाए ये साल हमारा खतम होगा 31st March 2022 को लो जी ये साल हमारे आपे खतम होगा फिर इससे अगला साल जो है वो स्टार्ट होगा ओव्यसी बात है 1st April 2022 से और वो खतम होगा 31st March 2023 को ये बात क्लिर है इधर सुना ध्यान से मैं कहना क्या चारा हूँ हमारा बैस स्टार्ट हुआ इस साल के बीच में हमारा बैस ने यहाँ पर स्टार्ट हुआ 24th September को हमारा बैस स्टार्ट हुआ आज हमारी सेकिंड क्लास है अज आप सोच के बोला आपने मुझे फीस पे की मेरा कोशन पूरी क्लास से यह है कि आपने जो भी मुझे फीस पे की इडिन्स मुझे कुछ ना कुछ इंकम आई वह बातार अगर उसमें कुछ खर्चे भी होंगे बट नेट इंकम भी तो होगी आज अगर 25 सेप्टमबर है तो मैंने इंकम कमाई है इस साल के बीच में तो वो इस साल की इंकम है इस साल की इंकम है सोच के बोलना मैं यह नहीं कर आपको पता है अब जब मैंने इस साल इंकम कमाई आपने जो भी मुझे फीस पे की मैंने इस साल इंकम कमाई क्या इस इंकम पर मुझे इसी साल tax pay करना होता है या tax मुझे अगले साल pay करना होता है जो मन में आ रहा है बोलते रहो, मैंने का ना पहली तीन class कुछ सिखना नहीं है, chapter 1 तो बहुत बाद में करेंगे, सिरफ बोल रहे हैं जो हमने सुना है या कहीं से देखा है हाँ जी इस साल टेक्स पे करेंगे अगले साल टेक्स पे करेंगे और जो यह कहरेंगी इस साल अगर इंकम कमाएंगे तो इसी साल हम टेक्स पे करेंगे कोई ऐसा बच्चा क्लास में चलो नहीं है और जो यह कहरेंगी अगले साल टेक्स पे करेंगे तुक़ा मारने सर, अंसर सबने देना है, अगले साल, जो गहें, अगले साल टेक्स पे करेंगे, ओल्मुस्स तारे बच्चे कह रहे हैं, कि अगले साल टेक्स पे करेंगे, अब सुना ध्यान से, इडमिस आपने क्या बोला कि सर 31 मार्च तक आप जो भी इंकम कमाऊगे जैसे मालो आज मेरे पास 100 रुपे फिर 200 रुपे ये पैसे इकठे करते रहो 31 मार्च आगया 31 मार्च तक मैंने देख लिए पूरे साल में कितनी इंकम कमाई है उस इंकम को मैं कैल्कुलेट करूँगा और जो भी उस पर टेक्स बनेगा आपने बोला कि सर इस बार पे नहीं करोगे आप अगली बार पे करोगे ये आपने बहुत परफेक्ट आंसर दिया बहुत स già अंसर दिया आपने मेरे भी ना बताए इस साल की इंकम पर हमें कभी इस साल टेक्स पेफेकर करना होता है अगले साल से कर्ण होता है जिन cases में जिस साल income कमाते हैं उसी साल tax pay करना होता है बड़ उनको छोड़ दो भी normal rule क्या कहता है कि जिस साल income कमाऊगे उस साल tax pay नहीं करना अगले साल tax pay करना है ये बात तो clear है अब सुना ध्यान से मैं समझाना क्या चारा हूँ अब आपने बोला सर इस साल income कमाऊएंगे तो अगले साल tax pay करेंगे और अभी हमने दो बाते की return फाइल करने की date होती है 31st July और 31st October ये दो date होती है अपने आप देख लो कैसे बनता है हम कोशिश करते हैं लो बनाने की खुद ही आपको कितना मज़ा करते हैं कितना confidence आएगा आपको सोच के बोलना आपने बोला सर इस साल income कमाएंगे इस साल की income पर इस साल tax pay नहीं करेंगे अगले साल tax pay करेंगे मैं गरी बिल्कुल perfect आपने बोला सोच के बोलना अगर इस साल की इंकम पर अगले साल टेक्स पे करेंगे तो जो लोग इंकम टेक्स की रिटर्न फाइल करते होंगे क्या वो उस साल फाइल करते होंगे जिस साल वो इंकम कमाते हैं या अगले साल फाइल करते होंगे कोशिश करना आपने आप सेम एयर में रिटर्न फाइल करते होंगे या अगले साल फाइल करते होंगे जो कह रहे हैं सेम एयर में रिटर्न फाइल करते होंगे सेम एयर में मैं कह रहा हूँ गलत सही बोलना है बस आपने यह मैं सोचो कि है गलत नहों जाए अंसर मारा क्योंकि हमें कुछ पता ही नहीं टेक्स के बारे में जो कह रहे है सर सेम यहर में कोई ऐसा बच्चारी चलो और जो यह कह रहे हैं next year में return file करेंगे 100% class कह रही है next year में अच्छा लोजिक बता से तो next year में क्यों याद करो मैंने कल पहली class में का था return का मतलब क्या होता है return is nutshell is a information of an SSC कि आपने कितनी income कमाई income कहां से कमाई उसमें पूरी calculation होती है और जब पूरी calculation होगी जब तक मेरा साल ही खतम नहीं होगा मैं कैसे calculate कर लोगा और यह तो simple सी यह भी clear है कि अगर मेरा 31 तारीक को साल खतम होगा तो ऐसा तो है नहीं कि जब मेरा साल खतम होगा government बोले same day return file करो possible ही नहीं है क्योंकि सहाब 31 तारीक रात को 12 बरे भी तो इंकम आ सकती है मालो रात को पोने 12 बजे मेरी रिचार्ज की तुक आने किसने मुझे phone किया सर हजार पे रिचार्ज करवा दो तो मैं return कैसे file कर दूँ तो 31 तारीक 12 बज तक मुझे income आ सकती है और जहां तक income आ सकते हैं वहां तक return file नहीं कर सकता है तो गोर्मेंट ने बोला साहब कि यहां तक income कमाओ इस income पर जो तुम tax पे करोगे अगले साल पे करोगे जो return file करोगे अगले साल करोगे अब आपने बोल देना जो return file करनी है तो return file कब करनी है तो दो डेट होंगी जुलाई या अक्टूबर अच्छा अगर कोई आज आपके बाद class जाने के बाद बाहर बोल दे कि यार मेरे ना audit होता है मेरा audit compulsory है तो मुझे return file करनी है तो मेरी return file करने की due date क्या होगी तो आंसर क्या दोगी 31st October और अगर वो बोले मेरा audit compulsory नहीं है मैं middle class person मेरी थोड़ी बहुत income है बट मुझे return file करनी है उसकी date क्या होगी 31st अच्छा वो यह बोले कि July और October किस year की तो क्या बोलोगे जिस year में income कुमा रहे है उस साल किया उससे next year की next year की बस यह बात ध्यान के रहे हैं यह बात क्लीर होती है तो अगर आपने यह सारे compliance अगर आपने सही टैम पर फोलो किये ना तो अब यह समझ लो tax management आपने सही से किये यह tax management है बस tax management means क्या कि जो भी compliance income tax में है अगर वो सही टाइम पर फोलो कर रहे हो it means tax management सही चल रही है ठीक है रही तो चार मीनिंग हमने कर लिए planning avoidance evasion और management आगे बात करो finance bill की अब मुझे फटावर से आंसर देना चाहिए finance bill मैंने कल भी कहा था सर अचा मैं आपको दिखाता हूं और मैं specially आपके लिए लेकर आया हूं यहां पर देखना जी यह देखो यह आपका है finance bill 2021 जो इस बार श्रीमतिन निर्मला सेता रमान जी ने पेश किया आपको मैंने कल भी कहा था कि हर साल budget आता है एक फरवरी को budget पे 318 318 पेशिस का finance bill है वह बहुत 318 पेशिस में जितनी बाते लिखी है न यह सारे चेंजिस गौर्नमेंट ने पर्पोस किये है और सिर्फ टैक्स का नहीं है सिर्फ टैक्स का नहीं है इसमें और भी कई financial matter है बट मैं दिखाना क्या चा रहा हूं 318 पेशिस अब यह दिखाता यह finance act 2020 बन जाता है तो अब सोच के बोलना एक्ट कितने पेज़ के है 191 कि एक्ट कितने पेज़ के है 191 तो इसको देखने से पता लग रहा है कि जो बाते बिल में हैं वही सेम बाते एक्ट में करनवाइट होंगी यह ज़रूरी नहीं है कल मैंने आपको बताया था क्योंकि बिल होगा पार्लेमेंट के हाउस में जाएगा वहां से अप्रूव होगा प्रेजिदेंट साइन करेगा उसके बाजा कि एक्ट बनेगा तो इस बीच में कुछ चेंडिस ऐसे हुए होंगे जो ब फाइनेंस भी लाया उसके साथ ही उसके रीजन साए कि जो ये चेंड हम करना चाहरे है वो क्यों करना चाहरे है इस मेमोरेंडम में लिख्या हुए तो बस ये बात ओल्वेज ध्यान देना सर ये गोर्मेंट के डोक्यूमेंट है ठीक है आपको कभी भी मैंने का ना कभी भी लाइफ में अगर कभी हो कि हम इस बजट में कौन सा चेंज आया उसका रीजन क्या है तो मैं में रेंडम खोलना उस एयर का सारे रिजन आपको होंगे टेक्सेशन सबसे पहले कहा जाएगा लोग सुबा फिर कहा जाएगा कितने दिन मिलेंगे फिर कहा जाएगा प्रेजिडेंट वो क्या करेगा साइन फिर क्या बन जाएगा कितने दिन में 75 डेज में यह एक्ट बनने का प्रोशेस होता है तो यह ओडिनरी बिल दोनो उसके बद Memorandum इसमें आपको बताई दिया जितने चेंज गवर्मेंट लेकर आती है उसके रीजन्स के हैं गवर्मेंट चेंज क्यूं लेकर आ रही है वो सारी बाते Memorandum ने हैं फीकरी अब आउची लास्ट तीन पॉइंट कवर करके देन हम GST की जर्नी स्टार्ट करेंगे एक बड़ पॉइंट नंबर एट पढ़ना क्या लिखा हुआ है नोटिफिकेशन सर्कूलर एक्स्प्लानेशन और केस लोज ये चार बाते हमें देखनी है इतना बोलना नोटिफिकेशन का नाम किस किसने सुना हुआ है कि अल्मस सबने सुना है अच्छा कहां कहां सुना हो वैसे अच्छा मोबाइल पर रो जाती है नोटिफिकेशन चलो और किसीने कभी बुक्स में देखी हो या कहीं कोचिंग अभी चल रही हो वहां पर कुछ नोटिफिकेशन आपने कभी देखा हूँ पर फाउंडेशन में कभी नोटिफिकेशन का बात ऊई हो और किसीने कुछ देखा है और किसीने कुछ देखा हो यह अधर दियांग से एक बात मुने बताना मैंसे बजट साल में कितनी बार आता है अंसर छोटे छोटे देते रहो वस साल में कितनी बार आता है रही एक बार ये तो clear अज़र कब आता है फरस्ट फैब को ये भी clear है करा हमने डिसकस किया था कि बजट साल में एक बार आएगा फरस्ट फैब को आएगा ये क्या हुआ लोग सभा में गया रादे सभा में गया इन्होंने पास कर दिया प्रेजिडेंट के पास गया साइन हुआ और अब जाके ये एक्ट बन गया मालों ये इंकम टेक्स एक्ट के जगा फाइनेंस एक्ट है ठीक है रही और जैसे ही finance act बना तो all over India applicable हो गया क्योंकि act का मतलब all over India applicable हो जाएगा act का होता ही मतलब यह है कि अब इसको apply कर दो अब यह act बन चुका है और जब all over India applicable हुआ तो लोगों ने पढ़ना start किया जब लोगों ने पढ़ना start किया तो government ने का यार बहुत बड़ी गलती हो गई अब government से क्या हुआ इस act को लिखने में ना कुछ गलती हो गई और जैसे ही गलती पकड़ में आई अब government को लगा भाई सब अगले साल का wait करेंगे ना तो यह Indians हैं यह भढ़ा हमें बर्बात कर देंगे हमnya इसको चैंज करने हैं और हम में अभी चैंज करने हैं कि क्या अगर अब तो बज़म तो अगले साल आएगा अगले साल का wait कैसे करें क्यों को व्यवजआ बीच में एक साल का gap है और एक साल में क्या से क्या हो सकता है अब गौर्मेंट कहें इसको हमें चेंज करना है और इमीडियेट बेस पे चेंज करना है तब गौर्मेंट क्या करेगी notification के दुरू करेगी तो अलवेज ये बात ध्यान देना हम text में आप किसी भी चाहे वो लो का paper हो चाहे वो कहीं पर भी आप notification अगर word पड़ोगे तो समझ जाना कि बीच में कोई ना कोई चेंज आया है अगर government को immediate कोई change लेके आना है कि हाँ ये chain मुझे अभी से applicable करना है अब उस government notification में क्या बताएगी notification में ये बताएगी कि जो ये हमने amendment की है इसको withdraw कर रहे है या इसको हम substitute कर रहे है जो language ये है अब ये नई language होगी वो ये वाली होगी और ये applicable R से ही होगी पुरानी खतम हो जाएगी तो मैंने आपको भी बताएगी था ना कि एक्जाम से 6 महीने पहले की notification हमारे एक्जाम में आती है तो notification में क्या होती है चेंजी से दो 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 है तो always ये बात जाना है कि चेंजी सिरफ budget में नहीं आती है अगर साल के बीच में कोई भी चेंज लेकर आना है तो government कैसे लेकिया सकती है notification से ठीक है अच्छा notification के साथ एक word है circular और explanation ये दोनों सेम होते है circular और explanation नाम से ही पता लग रहा है explanation means क्या clarification जैसे मैंने कल भी कहा था कि एक line के double meaning आ रहे है अब अगर एक line के double meaning है government को उसे clear करना है किसका real meaning क्या है तो government क्या करेगी circular issue कर देगी आपको मैं अगर रहके दिखाऊंगा income tax में काफी circular है GST में काफी circular है उसकी language start पते है कैसे होती है उसकी language start होती है for the removal of doubts आपके doubts clear करने के लिए it is hereby clarified that हम ये clear कर दें कि जो आप line पढ़ रहे हो उसकी interpretation वो नहीं है उसकी interpretation ये है तो circular और clarification means कि government यहापे clarify करेगी लोग को और case law का मतलब क्या होता है कि high court और supreme court की judgment जैसे Voda phone मैं आपको कल बताया था कि Voda phone सर Voda phone को आप हैरान हो जाओगे Voda phone को के सुनकर जो मैं capital gain में कराऊंगा Voda phone को 13-14,000 कृटर रुपे की penalty लगी है सर Voda phone है एक्चल मैं आप सब को बताऊगा Voda phone इंडिया की company नहीं है बाहर की company है और Voda phone का भी share देख लो 4-5-10 रुपे मैं घूम रहा है मेरे ख्याल से सुनने में कितनी बड़ी company है share 10 रुपे का नहीं है क्योंकि बरबाद हो गई penalty लगी हुई है अगर इतनी हैवी penalty है कौन share ख्रिदेगा कल company बंद हो जाएगी और Voda phone आइडिया मर्ज हो चुकी है और आइडिया का जो promoter owner है वो कहारे नि मैं तो बहार हो रहा हूँ और ऐसे उसने हाथ की चे शेर और गिर गया फिर government ने अभी इनको तीन से चार साल दिया है कि हम चार साल और दे रहे हैं हमें पैसा तो चाहिए चाहिए और वो केस क्या था Voda phone ने क्या क्या था वो बात का matter है बट मैं कह रहा हूँ कि Voda phone का जो case थाना सर आपने सुना होगा इंडिया में जज़िस बिखते हैं Voda phone के case में सुप्रीम कोट का एक एक जज़ बिख गया था और सुप्रीम कोट ने उस तेम पता क्या का 2012 के बात करा हूँ सर सुप्रीम कोट ने का रही इंडिया का मतलब जो इंडिया के department है वो सब्वेकार है ओफिसर सब्वेकार है हम जो कह रहे हैं वो सही है और हम कह रहे हैं Vodafone इनोसेंट है Vodafone ने कोई चोरी नहीं की दी यह इतने भी उस तेम क्या वादा Bombay High Court का ओडर आए था Bombay High Court ने का रही Vodafone गलत है इसको पनलिटी लिखा और आप सब जानते हो Supreme Court सबसे बड़ा होता है Supreme Court ने का रही Bombay High Court भी गलता है Department भी गलता है और आप उसकी judgment पढ़ लेना सर Supreme Court ने साफ साफ का कि Department के officer अपने उकात में रहे उनको यह देखना ही नहीं इंडिया से बाहर क्या हो रहे है वो यह देखने इंडिया में क्या हो रहा है क्योंकि Vodafone कंपनी बाहर की थी और जिस छोटे से officer ने Vodafone का case पकड़ा था वो commissioner बन गया था उस टेम इतना है भी case पकड़ दिया था सर और अगर यह transaction Vodafone की उस टेम हो जाती इंडिया को कितने हजारों क्रूलों का नुक्सान हो था आप सोच भी न सकते वो तो शुकर है उस department officer ने case पकड़ दिया अब जो case पकड़ा उस ने Vodafone को पकड़ा एक कंपनी थी Hutchison आपने शाहिद नाम सुनोगा इंडिया में पहले चलता था हच इंडिया सुने ना तो एक केस उसका है पूरा एक्चल में केस करेंगे एक्चल में केस क्या था तो एक Hutchison कंपनी थी Hutchison कंपनी होंग कोंग की वोडा फोन कंपनी है नीदर लेंड की बना ट्रानेक्शन सारी बहार हुई सब कुछ भार हुआ बट इंडिया से कही ना कर लिंक आ गया था अब इंडिया से क्या लिंक साथ डिसकस करेंगे जब इंडिया से लिंक आया तो डिपार्टमेंट के उफिसर ने वोला वोडा फोन को भाई साब कर क्या रहे हो और जो ये टानक्शन कर रहे हो उससे इंडिया क समझो क्योंकि जब ये टानक्षन तुमारी कंप्लीट होगी तो हमारी इंडिया की कंपनी बिक जाएगी इस तरह से टानक्षन हो रही थी उसने बेकार की बाते कर रहे हो छोड़ो ना ऐसा थोड़ा होता ही होता है वो तो काफी आर्ग्यूमेंट हुए तो डिपार्टमेंट ने क्या किया बहुत केस फइल कर दिया हाईको में फील करने अपील फाइल की बंबे हमारे डिपार्टमेंट और ओफिसर सही ए वोड़ा फोन गगा वोड़ा फोन इतने हजार क्रोड़ अटेंटी देने पड़ेगी वोड़ाफ और परशान है कि वासर फस्गहे तो चुए कि प्लैन की और प्लैन किस्स रहाइं हो गिर किस ने प्लैन करवाहिं हम यह और क्यों क्ट था रागा था कि Zac कम टेक्स में इतने रूट आप सोच मिन सकते हैं मौरिश्यस रूट केमेन आइलेंड दुबाई ये साथ कई कंट्री ऐसी है तो टेक्स फ्री कंट्री और उस रूट साही टानेशन चलती है अब पैसा ऐसे आपने नाम सुनागा रोबर्ट वाड्रा नाम सुना आपने रोबर्ट वाड्रा रोबर्ट वाड्रा वो क्या नम उनका कोन है हाँ प्रियंका गांधी के हजबेंड अब शर्क 26 कंट्री में पैसा घूम कर आए 26 कंट्री के अंदर पैसा हम तो कुछ करी नहीं रहे हैं आपको लगना को यह अपक्र आप मैंने का ना टेक्स की दुनिया बिल्कूल अलग गया मिल्कूल यह अलग प्रैक्टिकल लाइफ में तो इस तरह से पैसा गूमता अलग वोड़ाफ होने का नहीं कोई बात नहीं बोंबे हाई कोट ही तो है हाई कोट की जन्रमेंट कौन सा पूरे इंडिया में अपली केबल होती है हाई कोट की जन्रमेंट तो उस एरिया में अपली केबल होगी जहां का वह ही कोट होगा उसने क्या कि हा हाई कोट के अगेंस्ट के जड़ी के सेलरी कितनी होगी क्या क्रोड होगी ओने कि दस दस ट्रोड बीस बिस ठोड बेड़के है अब जब सुप्रीम कोड ने जज्जमेंट पास की 2012 में लोग हैनान हो गए Supreme Court ने बोला जी, इंडियन जो income tax officer, जिसे उने case पकड़ा, कहारे है अपने उकात में रहे, इंडिया से बाहर क्या चल रहे है, वो ये देखने की बजाए, इंडिया में ही देखने क्या चल रहे है, ये बहुत बढ़ी बात है, और Bombay High Court गलत है जी, Vodafone innocent है हम judgment pass कर रहे हैं कि Voda phone को single penalty प्रेंड नी करनी Voda phone बाइदबरी होता है कोई दिक्कत नहीं वोड़ा होना वोड़ा भंगने डालना start क्यों क्यों क्योंकि Supreme Court की judgment है law of land है उससे बड़ा कुछ होता नहीं और जब Supreme Court ने judgment पास की 2012 में उस टाइम हमारे देश के finance minister थे प्रणम मुखर जी वास वेरी एंग्री प्रणम मुखर जी ने कहा कि इंडिया का इतना बड़ा कोट यह डिसाइड कर रहे है कि साफ साफ लग रहे है कि Vodafone गलत है और वो कर रहे है कि Vodafone सही है उन्हों ने क्या किया finance act में amendment कर दी क्योंकि Supreme Court की judgment को एक ही चीर खतम कर सकती है finance act क्योंकि finance act सबसे बड़ा होता है क्योंकि budget से बड़ा कुछ भी नहीं होता ना उन्होंने क्या किया अगला budget आया अगले budget में 125 चेंजिस आये 125 में से अप्रोक्समेट 80 प्लस चेंजिस जो एक्ट में किये गए Vodafone के वरसे किये गए और जब वो चेंजिस किये उन्होंने क्या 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 finance act से Supreme Court की judgment को नलीफाई कर दिया और कमाल की बाद देखो retrospective बेस पे retrospective को मैंना पता क्या आता है retrospective means पीछे से amendment आई गया है माला यह amendment आगे से applicable नहीं होगी पीछे से और जब पीछे से applicable हुई तो Vodafone पकड में आ गया और Vodafone परशान फिर जब finance act amend हुआ Vodafone पूरे वर्ड में इंडिया का नाम खराब कर दिया कैरे ये इंडिया जी देखलो एक बार इंडिया को देखलो कैरे इनको अपने Supreme Court में विश्वास नहीं है फिर Supreme Court बिठाया है क्यों है जब तुम्हें Supreme Court की जड्मेंट में विश्वास नहीं है तुम्हें Finance Act के थुरू अगर अमेंड्मेंट सी लेके आनी है Supreme Court को नलीफाई करना है तो फिर Supreme Court हटा ही दो ना अब तुम्हारा ही सबसे बड़ा कोट उसने ही डिसाइड किया मैं इनोसेंट हूं और तुम अमेंड्मेंट लेके आगे और प्रोस्पेक्टिव इस पे नहीं रिट्रोस्पेक्टिव इस पे दा कि मैं कवर हो जाऊं पूरे वल्ड में इंडिया के मतलब यह हो गया कि है य युएस के सुप्रीम कोट किया और हर सुप्रीम कोट से ना सेम जज्जमेंट लेकर आ गया जो इंडिया के सुप्रीम कोट ने दी same judgment कि Vodafone innocent है और जब Vodafone यहाँ पर दुबारा आपकी साय है उसने का देखो यह इस Supreme Court की judgment है यह Supreme Court की है यह आपके Supreme Court की है सारी judgment match हो रही है मैं innocent हूँ अपना amendment जो है वो change करो Finance Ministry ने amendment change की और एक section लेकर आगई 119 section 119 income tax में है validation close उसमें पता है कि Vodafone पूरे वर्ल्ड में कहीं भी चला जाए किसी भी Supreme Court की judgment गया है सब बेकार है जो हमने बोल दिया वो सही है जाता रहे पूरे वर्ल्ड में तभी तो यह चल रहे है ना सराज उस दिन के वास में Vodafone का share आप देख लो क्योंकि अब fix हो चुक है कि भाईसा penalty देनी ही पड़ेगी हम वह बात अलग है time बढ़ा रहे हैं बर penalty देनी पड़ेगी तो मैंने आपको बताना चाहरा हूं कि जो यह judgments होती है वो आती कैसे है judgments आएं कि कैसे है आप मुझे खुद बताओगे सर income tax department का नाम सम्ने सुने शुने है अच्छा ito का नाम ITO का नाम ITO क्यों है आइटी के full form क्या है income tax office यह तो पता है न कई बच्कों पता ही नहीं हो तो इनको बत रगता ITO तो IT अ मींस क्या हो गया income tax office वहां पे income tax office है इंकम टेक्स ओफिस के अंदर कौन बैठी होंगे इंकम टेक्स ओफिसर ओफिसर क्या करते होंगे अच्छा जो लोग रिटर्न फाइल करते होंगे उनकी चेकिंग होती होगी मैंने कल भी का था कुछ केस पकड़ में आते हैं ठीक है और फिर वो क्या करते होंगे उनकी असेस् से हो जी आप सब लसे सी हो और में हुन डिपार्टमेंट को अफीज़्य। बहुत ध्यान सुना मैं आपने रिटरनcing की और मैंने कल भी काता सो लोग हैं तो सो लोग return file करेंगे और सोured होगी स्वेली भी मैंने इनकी return छेक्किया सक्षिश है इनकी return छेक्किया मैं कि पकड़ लिया मैंने के घर में लेटर भेज दिया मैं करिया कम से कम आपने 8-10 लाख रुपे की चोरी की है मुझे प्रूफ करो कि आपने चोरी नहीं कि अभी बच्छा प्रूफ करेगा इसने रिप्लाई लिखा उस रिप्लाई से मैं रेस्टिफाइड नहीं हो मांगर रिप्लाई बेकार है बेकार की बाते हैं ऐसा कुछ भी नहीं है और आपने चोरी की है अब मैं ओडर पास करूँगा कि आठ लाख रपे का टेक्स ले कि आओ इतने का इंटरस्ट ले कि आओ इतने की पिनल्टी ले कि आओ ये बच्चा कह रहा है सर मेरा दिल जानता है मैंने चोरी नहीं की डिपार्टमेंट सिर्फ परशान कर रहा है मुझे ये मेरा बच्चा कह रहा है कि सर मेरा दिल जानता है मैंने चोरी नहीं की सारे डोकुमेंट दिखा दे, फिर भी डिपार्टमेंट कह रहा है कि नहीं चोरी की, अचा अगर डिपार्टमेंट ऐसी जबरदस्ती करे, तो क्या असेसी के फेवर में, इंकम टेक्स में कोई डेमेडी होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए, होनी चाहिए ना, उसको हम बोलते है अपील, अपील मिन्स क्या होता है, कि अब ये परसंच होगा ना, अपील करेगा, अपील कहाँ पे, हाई कोट में, सुप्रीम कोट में अपील करेगा, अब सुने ध्यान से, इस बच्चे ने क्या किया, हाई कोट में अपील डाल दे रही, डिपार्टमेंट मुरे परशान क कर रहा है खार 8,002 की चोरी किए मैंने कोई चोरी नी की हाई कोट पास कर दिया असे सी सही है डिपार्टमेंट गलत है अब सोच के बोले ना, जिस high court ने order pass किया, क्या यह judgment पूरे इंडिया पर applicable होगी या उस area में जहां का वो high court है, उस area में इसको बोलते हम case laws, case laws means क्या होता है, आप सब जानते हो practical life matter high court पे कितने क्रोडों के spending है, उसमें कई case income tax के भी होंगे, तो जो daily base पे high court, supreme court के judgments आनी है ना, तो हमारे exam में वो भी applicable है बट सारी नी जितनी important judgments है वो institute ने हमें दी हुई है वो ही हमें पढ़नी है exam के लिए बस एपाध ध्यान देना बस इतनी से बात बताना चाहता हूँ कि high court और supreme court में फरक ही है कि high court के judgment जो भी होगी उस area में applicable होगी supreme court जोगा low of land होगा पूरे इंडिया पर applicable हो जाएगा बस यह बात ध्यान देना जी यह बात clear है तो notification means कोई भी change लेके आना immediately circular explanation means clarification उस पर case तो means क्या हो गया high court और supreme court की judgment अब यहाँ पर एक word आ रहे है जीस्ट काउंसिल लो जी अब बात करते हैं जीस्ट काउंसिल किस किसने यह वर्ड सुना है सिरफ सुना है पता छोड़ो किस किसने वर्ड सुना है एक दो तीन सर कोवीड से income tax पे कोई impact आया है कोवीड से income tax में चांदने कोई भी impact नहीं आया बट वो बात अलग है कि आपकी due date extend हो रही है बट government का revenue तो same ही है हाँ कुछ हद तक कम हो चुका अब वैस बात लोगों के business ही बंद हो गए लोगों के दंदे ही चोपट हो गए ठीक है डी बट में अगर आपको बता हो कोवीड में इतना revenue आया है जो आप सोच में सकते क्यों सारा काम ओनलाइन हो गया आप खुद देखो ना जो कैस्ट लेते कैस्ट लहीं नहीं पारे सर आज अगर मैं face to face बैच चल रहे हैं क्या अभी भी पूरे बच्चे face to face आ रहे हैं नहीं पेरेंट्स भेजी नहीं और और डर तो है ना सर और डर क्या है लाइफ का है क्योंकि जो पिछले आपने देखा करके कई बर दिमाग खराब हो जाता है तो हर एक फेरेंस को डर है कि भाईसा वो टाइम द्वापिस ना आ जाए तो लोग डर रहे हैं कि नहीं है घर बैटो अब घर बैटो मींस ओलाइन क्लास को मींस अब सोचके बोलना जो बच्चा पंजाब से यहां के कोचिंग लेता अब पंजाब बैटके ही कोचिंग दे रहे हैं तो क्या वहां कैश देने के लिए आएगा कैश रुग गया पेमेंट कहां पर आई अब जो लोग शोही नहीं करते थे अब उनके लाग फुर पे शो रहे हैं अब क्या वो टेक्स बढ़ेगा नहीं बढ़ेगा यस आज जैन में मोबाइल है मोबाइल पेटीम है उसके अंदर फोड़े बहुत पैसे हैं काम खता है आज चेकर लोगों की जैन में कैश इतरह होता ही हम निश्चिंदों के निकलते हैं अच्छा मोबाइल है ना बस क्योंकि मुबाइल में Google पे भी है पेटीम भी है फोन पे ब रपे क्या दसर्प confidence अब करता होगा आज तक भी ओना इंगे है तो में निखनी कहीं न कहीं सर प्र Walter Cosne graduated GST Council पी आ जिए जी एस्टी Council आपने नाम से और एक दो बच्चाने और नाम से जी स्टी Council अब सुना जी स्टी Council होती ही कि मैंने कल भी का कि क्लास नंबर 4 जब हम chapter one start करेंगे पहले तीन क्लास तो basic ही है कि고conomics होता हैं तो एक स्व north इसरी युकुन सा अ। इतनी बात हम छीस्ट की दिश्क टीओं अधि आप यहाँ बिल दिखाना चाहता हूँ ये देखना आपको गर यहाँ पे बिल दीख रहा हूँ यह देखो यहाँ पे यह CGST लगा हुए ठीक है यह आपका SGST लगा हुए और एक यहाँ पे यह सर्वीस टार्ज भी लगा हुए दीख रहाँ आपको एक रेस्टोरेंट का बिल आई है और मुझे कुछ कोश्चन पूछने है इस बिल से लिटिट आप से एक GST भी लगा CGST और एक SGST भी लगा है और एक क्या लगा हुए सर्वीस टार्ज अब हर बच्चा मुझे अंसर देने की कोशिश करेगा अच्छा इसको छोड़ो भी सर्वीस साथ को छोड़ो यहां पर CGST SGST देखने से क्या लग रहा है यह सेंटल गवर्मेंट का और यह स्टेट गवर्मेंट का ठीक है इतना पता देना है जब एक बिल में दो जियेंटी रग रहे हैं CGST और CDST तो क्या जियेंटी बनाने वाली एक गवर्मेंट टूंगी यह दो होंगी ईए दिमार्फ से मैं ने का ना पता हमें कुछ नहीं में कुछ नहीं नहीं को दिसाध में संट दिकार का सिय्टा घ्लार नहीं होगा चाह संट उसे मताया खुई एग्जाम होगी एक्जाम में गल्ती ने होनी छाईए यहां पर जितनी रजी गल्ती करो मुझे कोई दिकत नहीं जो कह रहे हैं Central Government जी स्ट बनाने वाली Central Government चलो जी और जो ये कह रहें कि दोनों Government ने मिलके बनाया है इस नश्वर संसार से क्या लेके जाएंगे हाँ कई बच्चों कह रहे हैं सर हमें समझ निया रहा हम क्लास आतो हुए हैं सुभे सुभे बट जिंदगी चेंज हो गई है बहुत ज्यादा थोड़े सी देखो बच्चे को नींद आ रही है है आप को ना लाएक है आप को ही कह रहो हाँ बच्चा पीछय देख रहाँ नहीं मुझे बच्चे निया मैं ने कल्भी कहा दो क्लास के आएंके जोने बाले बच्चे वी या चुके है आजे कि am मज़ में आरहा है और बच्छे को तो मुझे लगा हां बोल रहा है भच्छा फिर मैंने ध्यायन देखा मैंने गाहा हो चुका है बच्छा चांद के बाश जा चुका है पूछना वहाँ पानी है या नहीं है साइंटिस रिसर्च कर रहे हैं इधर देखो ध्यांसे हनी अब मुझे लास्ट टाइम हर बच आंसर देगा जी आपने अंसर नहीं दिया था ठीक हर बच आंसर देगा मैं करहा हूं अच्छा मैंने ये कहा कि आपको पता है मैंने भी तक कहा मैंने क्या बोला कि जो मन में आ रहा है बोलते रहो इससे पता क्या होगा हमारी connectivity बढ़ेगी आपको ये भी फील होगा कि हम किस हद तक सही है क्या होगा गलत ही तो होंगे ना क्लास में तो बैठे है एक्जाम तो बहुत दून है भी आप सुना दियांसे जो ये कह रहे ह वाली जीस्टी बनाने वाली एक ही गौर्मेंट है Central विटा एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारां बारा तेरह चोदा इश्वार बैठे हैं और जो ये कह रहे हैं कि जीस्टी बनाने वाली दोनों गौर्मेंट है आं ए बबाकी सब बच्चे कह रहे हैं यह बताओ GST आया कब था, डेट बोलते रोबस कब आया था, एक जुलाई 2017, इस दिन हमारा GST आया, इस दिन GST का जनम हुआ था, देट ओ बर ध्यान देना, फर्स जुलाई 2017, इस दिन हमारा GST इंडिया में आया था, अरज जब GST इंडिया में नहीं था, क्या उससे पहले कोई भी टेक्स नहीं थे, यह टेक्स लगते थे, कोई नाम बता सकता है कौन कौन से, वैट बहुत बढ़िया, very good, सेल टेक्स, उसके बाद, एकसाईज, बहुत बढ़िया, और, और कोई नाम सुनाओ, एंटरटेंमेंट wz, और, शर्वीस टेक्स, यह टो नाम सुनाओगा आपने, शर्वीस टेक्स, यह नाम assunaओगा आपने, षब्एक्श हों लिए सोने होंगे या सुने होंगे, क्योंकि आज से चार साल पहले की बाता, चार साल पहले आपकी एज मेरे खाल से 14 यो 15 साल ही होगी अभी मेरे खाल से 18-19 होगी आपकी सतरा कोई मलो 17-18 नाइन्टिन, कोई 18 साल से कम कभी है अठारा से कम को को फिर जरूर करें सारे थीक आप सुना ध्यान से अब GST आ चुक है अब सुना ध्यान से मैं कहना क्या चाहिए कि आपने बोला कि सर GST एक जुलाई 17 को आया उससे पहले कई टेक्स थे तो मैंने कल भी एक लाइन बोली थी कि 17 तरह की आत्माएं इस ब्रह्मान में भूमती थी अलग अलग आत्माएं इस ब्रह्मान के अंदर भूमती थी आत्माएं मींस एक्साइज डूटी एंटरेटेन्मेन टेक्स हो गया वैट हो गया सैस हो गया सरचार्ज हो गया 17 तरह के टेक्स थे और उन 17 टेक्स में नो टेक्स आपके सेंटल गोर्मेंट के थे और आठ आपके स्टेट गोर्मेंट के थे 17 टेक्स अलग लग थे जिसमें नो सेंटल गोर्मेंट के थे आठ स्टेट गोर्मेंट के थे एक्जामपल के तोर पे मैं आपसा जानना चाहता हूँ वैट शायद आपको बता हो वैट स्टेट लेवल का था वैट सेंडल का नहीं था वैट स्टेट लेवल का था आपने नाम सुना मूर्थल आपने कर कभी नाम सुना मूर्थल यह सोनीपत के पास है जहां पर लोग प्रांठे खाने जाते हैं तरह में प्रांठे नहीं मिलते हैं वहां जाते हैं हम बड़ा फेमस हो गया या सुगदेव का धाबा हो गया मैं इतने इतने किलोमेटर एक प्रांठा खान जा रहे हैं मज़े सो घर में मुमी प्रांठा ही नियास तक हिलाया बट वह बात अलग है कि वहां फिलिंग ये लगाती है हाँ ये सरो माई गोड इधा सुना थे हंसे अब सोच ना अचा वह GST इंडिया में नहीं था वही सेम आलू का प्राठा अगर आपने देली में खाया तो उस पर वैट करेट अलग लगता था और वही सेम प्राठा अगर सुखदेव के ढाबे पे जाके मूर्थल में खाया आप चेक करते वैट करेट अलग था क्यूं क्योंकि दोनों स्ट इंडिया में उस टम 29 स्टेट थी कहने को 29 स्टेट थी एक्च्वल में 29 इंडिया थे हर स्टेट में अलग बैट हर स्टेट में अलग बैट हर स्टेट में अलग बैट कंसल्टी नी कर पाते थे कि एक क्लाइंट का फोन है पंजाब से के अधरी मेल ध्याने हो बोल रहे हैं अपना वैट दा रेट की चल रहे है जी वैट दे प्रोविजन केड़े केड़े ने कौन कौन से प्रोविजन है मैं करी में नो नहीं पता मैं तह दिल्ली रहना एक अभिहार से फोन है क्या चल उन्हें बोला कि वैट की कंप्लाइंस वहाँ पर क्या चल रहे है मैं करी मुझे नहीं पता मैं दिल्ली करेंने वाला हूं समझ पा रहे हो कि दायरा कि इतना चोटा हो गया कि मैं वही क्लाइंट हैंडल कर पाऊंगा जो इस एरिया क्योंगे क्योंकि सब्सक्राइब 29 याद कर दिया और आप सब जानते हो अगर आट फोरनर इंडिया मैंना बंद कर देंगे इंडिया की जी टीपी खतम हो जाएगी होरी इन्वेस्मेंट इंडिया सत्रां सी ए मेंटेन करने पड़ेंगे, सत्रां की कोश्ट कोन बियर करेगा, भाई साब हाथ जुडवा लो, हम तुम्हारी कंट्रिमिन धीरे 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 फोर्नर ने इंडिया से हाथ कीच लिया और सब बाहर चले गए, और गोर्मेंट को लगा भाई साब, अगर फोर अब आंसर आप दुबारा दोगे, जब आठ टेक्स सेन्टरल गोर्मेंट ने अपने खतम किये, और आठ टेक्स स्टेड गोर्मेंट ने अपने खतम किये, इन दोनों को खतम करके फिर GST इंडिया में आया तो क्या GST लाने वाली सिरफ सेंटल गोर्मेंट होगी या दोनों होंगे दुवारा से कोशन पूछ रहा हूं जो ये कह रहे हैं सर एक ही गोर्मेंट होगी सेंटल और जो कह रहे हैं दोनों होगी अच्छा ऐसा अब क्यों फिल हुआ कि दोनों होंगी क्योंकि जब दोनों के टेक खतम हुए तो सिर्फ सेंटल गॉर्मेंट जीस्टी कैसे ला सकती है और अगर सेंटल ही लेके आती फिर स्टेट मानती न और आप सब जानते हैं इंडिया में स्टेट की सरकारे कैसी है वह तो भाईसा बैट जाती ही वह क्या कहती ही तुम्हारे फोर्न इंडिया में जा रहे ना जैसे मर्जी लेके हो हम खतम नहीं करें अपने आट्टेक्स हम तब खतम करेंगे जब हमें ही पावर होगी जीस्टी लाने की तो जीस्टी और इंडिया में आया हैं वो दोनों ही गोर्मेंट लेकर आई हैं सेंडटर और स्Detед दोनों मियले के लिए या कि ये वात क्लिए अब चलो जीक्रीं आ गया जी है एक जोड़ सभिस्ट्रेया का ज़डम हुआ जीए स्टी पिल het हो गए डो जी यह सटी सीजियट और ईसटी एप्ली क्यों हो अब लाँ से में अमेंद में जाण आ चुम दिसाक है या प्लेज अगर GST लाने वाले दोनों गॉर्मेंट ने तो अगर GST में कोई भी चेंज करना होगा तो क्या वो एक ही गॉर्मेंट करेंगे दोनों करेंगे दोनों करेंगे और अगर दोनों गॉर्मेंट चेंजिस करेंगे मिलकर इसलिए इन्हों ने क्या बनाई एक कमेटी बनाई उस committee में दोनों के member होगे हर state का finance minister आएगा देश का finance minister आएगा और एक central का और minister होगा यह सब मिलकर decide करेंगे कि इंडिया में GST में क्या change करना है उस committee को नाम क्या दिया गया GST council तो यह GST council है तो GST council है क्या सर? GST council एक body है तर इस constitutional body की जो भी GST में कोई भी change लेकर आना है वो पहले GST council चेक करेगी आपने news में कहीं ना कहीं जुरूर सुना होगा क्या GST council की meeting हुई आज GST council की meeting हुई आज GST council की meeting हुई GST में यह change आया वो change आया तो यह सारे changes लेकर आने वाली कोन है यह GST council है तो उसे इतना समझ लो उसको बाद में detail में करेंगे जब chapter number 1 आएगा बट GST council एक body है constitutional body है कि अगर GST में कोई भी change लेकर आना है वो change किसके थूँ आएगा जी GST council के थूँ आएगा यह बाद ध्यान देना जी तीक है जी अब last point पे आ रहा हूँ जी CBDT और CBIC CBDT को इसकी full form बता सकता है Central Board of Direct Tax सोनू सूत पर कर अब डिसकस कर रहे थे सोनू सूत पर जो भी rate पड़ी है वो किसने मारी है जी CBDT ने उन्होंने order issue की है क्यों? क्योंकि CBDT क्या है Direct Tax की सबसे बड़ी अथोटी है That is Central Board of Direct Tax और CBIC मीन्स क्या है? Central Board of Indirect Tax and Custom क्योंकि GST आने के बाद सारे टेक्स खतम हो गए Custom खतम नहीं हुआ अभी Custom duty आज भी है तो ये बात ध्यान देना जी DT को चलाने वाली अथोटी है CBDT और IDT को चलाने वाली ये थोटी कुन सी है? CBIC CBT means Central Board of Direct Tax CBIC means Central Board of Indirect Tax and Custom ये दो थोटी आपकी है ठीक है? तो ये टोटल दस पॉइंट हमने डिसकस की है जो नॉर्मल आपको टेक्स में देखने को मिलेंगे ठीक है? अब एक बार में उस बिल के ओपर वापिस आ रहा हूँ जी अब मुझे कुछ आपको बाते बतानी है पूरी कलास यहाँ पर ध्यान से देखे जी किस का बिल है ये? कड़ाई? जींगरा? अए हए पता नहीं क्या लिखा हूँ है? क्या लिखा हूँ है? मेरा नहीं है ध इस सुनना से अब पलीज सुनना जी अब ये बिल आपके सामने है आज के बाद आपकर भी पी रेस्टरेंट जाओंगे नगा एक कम ध्यान अइन जुरूर देखना है आपको मैं आज यहार क्लास के एंड में यह कल अपने एक student का message दिखाऊंगा और मुझे इतना प्राउड फिल होता है कि जब बचा रेस्ट्रेंट में जाता है और बिल में JST भी हटवा के आता है और यह service charge भी हटवा के आता है क्योंकि आर हम जा रहे हैं खाना खा रहे हैं बिल ले रहे हैं डेस्ट में गिर रहे हैं इसके लाव हम कुछ नहीं कर रहे हैं और बिल तो कोई देखी नहीं रहे हैं कि वर हम बिल खुद ही न लेते हैं अरे छोड़ो ना भया बिल रहने दो उसमें बिल में क्या लगाया कितन लिखे अन पर बन रहे हैं। सही बता रहा हूं सर। और आपको भी चेक है ना हल्दी राम, डॉमिनोस, मैकडी, पिजरा, आपने कितनी बार बिल चेक किया। कि बच्च करें हम चेक क्यों करेंगे, हम तो दूसर की पार्टी में गए है। जो पार्टी देगा वो ही चेक करेंगा, आज तेरा भाई पार्टी देगा, तो अच्छा भाई भी चेक नहीं करता था। सिंबल यह बात है, कैश हम क्या क्या, बई दो रार के चोरी, यह वो यह वो यह वो उसने बिल दिया, बिल कई बार तो उनके टेबल पे ही पड़ा रहता है। आपको भी देखना, हाँ जहाँ सेल्फ सर्विस है, तो वहाँ तो उठाना पड़ता है, क्योंकि वह वहाँ पे टोकन देने है, तब जाके वह समान मी लेगा, अधरभाई टोकन काट के दिया, बिल अभी भी हाथ में हमने देखा नहीं, वहीं पे गेर दिया टेस्ट में है आज के बादे गलती मत करना, अब सुना ध्यान से कहना क्या चारा हूँ, ये बिल है जी, इसमें CGST है, SGST है, और एक लगाए पड़ा है, सर्वी स्टार्श, अब जब ये सर्वी स्टार्श यहाँ पे लगा, सर्वी स्टार्श लगा है, 10% का, अब सुना ध्यान से, एक तो का था, सर्वी स्टार्श खतम हो गया, आपने का था, सर्वी स्टार्श तो खतम हो गया, और सर्वी स्टार्श तो चार साल पहली खतम हो गया, तो फिर अब ये सर्वी स्टार्श क्यों लग रहा है, क्या किस-किस बच्चे के दिवाग में से डाउड आया था, इस बिल तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा बच्चे के राउन हैं जिनके मन में डाउड आया था चलो जी इट मेंस आपके मन में डाउड आया कि सर्वीस चार खतम हो गया फिर यहाँ पे सर्वीस चार ये 10% से क्यों लग रहा है सर्वीस चार खतम हो ये सर्वीस चार होता क्या हो सुनो फिर जब इसका पैसा सिंगल पैसा भी गोर्णमेंट की जह्म में नहीं जाता सर अगर हम 5-5,000 पे का खाना खाके आ रहे हैं क्योंकि किसी भी होटल में जाओ सर 4-5,000 पता भी न लगते आपको भी जाके देखना अगर पूरी फैमिली गई है और फैमिली में 4-5 लोग है 3-4,000 पे तरह से बन जाते हैं और अगर 4,000 बिलका बना उसमें 10% सर्वीस है बना 4,000 पे हमने वेटर को टिप दे दी यह सारा पैसा उस रेस्टरेंट में काम करने वाली एम्पूई का है और यह रेस्टरेंट वाले लेकर क्यों है यह सारे रेस्टरेंट वाले मिलकर लेकर आए है ये लेकर को आए क्योंकि इंडिया म realm उनको tip मिलती नहीं थी. आपको ऑभी खुद देखना. अगर मैं अपनी बात भी करूँ, आपकी बात भी करूँ, हम जितनी भी बार होटल में खाना खाने के लिए गए हैं, होता क्या होटल में खाना खाया? उसने बोला जी आपका बिल है 1560 रुपे, मैं लब 1560 उसने बोला जी आपका बिल जो है ना 1560 है, हम क्या करेंगे, अच्छा वो क्या करता है, वो एक अपना वो डाइरीस ही लेकर आएगा, उसके अंदर उसने बिल रखा होगा, ठीक है, वो यहाँ पर आपकी टेबल पर रख करते हैं, मैं चालिज से बहुत बड़ी बात है, हम दस रुपे की वेट करते हैं, पांस रुपे की वेट करते हैं, कई लोग तैसे होगे, एक रुपे की वेट करेंगे, आएगा भी एक रुपे भी आएगा, बढ़ी 1569 बिल है, 1570 एक रुपे की बच्चा वहीं वेट है उदर से वेटर शुप शुप के देखे रहे कि कहीं एकर पता देगा एकर पर तो हमें देगा नलायक अच्छा वह भी नलायक है वह सामने कर एकर पते लेकर जांगा आज मैं और फिर कई बार वेट राता है, कहता है सर वह चेंज नहीं है, कई बार सुना होगा आपने, वह सर चेंज नहीं है, तो फिर हम क्या करते हैं, ऐसे सोफ पे मुठ्धी डालते हैं, फिर पूरे चार-पांच अपे बसूल कर गी जाते हैं, आपने कई बार देखोगा, जो मलब लोग दोनों हाथ में ऐसे बर लगे, साइड से निकल रहे होंगे चाहें, बट लेके जाएंगे दोनों हाता में सोफाथ, और वह चोड़े पाउच होते हैं, वह तो बार दस ही ले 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 घर भी काम आएंगे, जब रेस्ट्रेटर्ट अब आए चल क्या रहा है, कि बा में जड़े मिश्री उठा के लेके जा रहे हैं, ठीक है, कई लोग तो डिब्बी उठा के लेका गर में, जब बिब्बी उनकी खुद की है, तो उन्हों का भाई साब ये तो जोड़ो, ये तो सोफ ही गायब कर रहे हैं, तो फाइनली फिर सार रेस्ट्रेट्वेट ने क्य दो और तीन गिने चुने तीन लोग है चार और जिनको नहीं पता वो भी कई बार बहुत बड़ी गलती करते हैं कि फर्वरी कम हीन है फैस्टिबल सीजन है रक्षा बंदन आएका चोदा फर्वरी को लोग बहुत जाते है रेस्ट्रण के अंदर खाना खाने तो बाबू ने बोला बेबी को और भाई नी भाई खाना ने किलाएगा और मैं खाना खिलाओंगा आपको अच्छा मानलों बेबी भी सीए कर रही थी और बाबू भी सीए कर रहा था दोनों सीए कर रहते हैं और मानलों बेबी को पंता था कि सर्वी शारिक टीप होती है जी ने कहीं से पढ़ा था समझा था उसने जगा उसको बाबू को सो रफवे की टीप होती है ऊसमें सर्वी सारी ह reflection बंब चे और अब खाना खाया बिल बन गया 1200 कुछ रुपे का बिल बन गया या 13-14 रुपे का बिल बन गया बाबू को लगा आज मैं बेबी के सामने नंबर बनाऊंगा उसने निकाल के सो रुपे की टीप ऐसे पकड़ा दी उसमें सर्वीश चार्ज भी लगा हुआ था और बेबी ने बिल देखा और साथ में हाथ में टीप देखी तो समर क्या बाबू नलायक है मेरी बास समझ पा रहे हो मतलब कहना क्या चाहरा हूं कि वहां पे सर्वीश चार्ज लगा है आप और और पिर आप टीप निकाल के ऐसे देदे रहे हो तो आप तो नलायक मंती शोग करना चाहरो है इड्मीस आपको पता ही नहीं है और यह गलतिया कई बार लाइफ में करते हैं कि यह रिएलिटी बारहों सर में यह कई बार चलो बाबु भी का चोड़ो कई बार हम फैमली के साथ तब हम गलती कर देते हैं शर्वीश चार्ट साफ साफ सोच के वो ना सर इतना तो जी थे तो 31 कि इतना पैसा अंगमनेंट गोर्मेंट को होALLY क Unity लुघ और कहा हम 10 रुभी मुर्मेंट 2 लुख को तो है नीरा रही है यह भी कोई टेक्स है यह भी कोई टेक्स है तीन जार पर डाल गए यह पता भी नहीं कि हम 200-300 पर टीप दे क्या आगए कुछ सोचना क्या हमारी जेपर कभी बड़न लगता है इतना नहीं लगता बट अगर वही यह 231 पर हमें फिर जेन सोर पर एक्सरा निकाल के टिप देनी पड़ जाए भाई साव काम खराब हो जाएगा हमारा हां बिल्कुल मोत आजाएगी बच्चा कह रहा है सिंबल भी बात है ना कि 100 पर की टिप देनी और वही हम 231 पर की देखे आरे अब सुना ध्यान से मैं कहना क्या चाहरो अब आप में से कई बच्चों के मन में कोश्चन होगा कि सर क्या यह सर्वीश चार्ज लगाना मेंडिटरी है आंसर इस नू अगर किसी रेस्टरेंट के मेन्यू में लिखा है सर्वीश चार्ज एक्स्ट्रा फिर तो लगेगा बट अगर किस रेस्टरेंट के मैन्यू में नहीं लिखा जाती मैन्यू चेक कर लिए करो अगर नहीं लिखा सर्वीश चार्ज एक्स्ट्रा और फिर लगा दिया आप इसको हटावा भी सकते हो एक GST में स्कीम होती है composite scheme अब हम GST स्टार्ट कर रहे हैं तो आपको आगे रहके बताऊगा एक GST में स्कीम होती है composite scheme composite scheme में छोटे मोटे businessmen लेती है छोटे मोटे businessmen जो भी वो scheme लेती है अपने बिल पर GST चार्ज नहीं कर सकते हैं क्योंकि government ने कहा तुम छोटे businessmen हो अपने बिल पर कोई तुम GST customer से चार्ज नहीं करोगे उस भाई साब ने क्या क्या हुआ था छोटा businessmen था scheme ली हुई थी GST भी चार्ज किया तो service charge भी लगाए हुआ था बच्चे ने बिल देख लिया और तुरंत बोल दिया भाई साब यह क्या है कि ऊपर आप कहरें चोटे businessmen हो यह नीचे GST और service charge किस बात का उसने तुरंत अटाया बिल पापिस ले लिया यह होती है नोलेज जब हम बाहरा के show करते हैं और नहीं तो क्या होता आप चार-पां 400 रुपे एक्स्टा दे के आगए हो तो आज के बाद कहीं पर भी आप जाओ सबसे पहला काम पहला तो मैन्नु चेक करो रेस्टेंट में खाना खाने के जाओ कि service charge extra तो फिर तो देना पड़ेगा फिर हम कुछ नहीं कर सकते और अगर नहीं लिखा तो अगर service charge लगाया हट अपनी मर्जी से 40 रुपे 50 रुपे जो टिप देने हैं वो आपकी मर्जी है बट service charge लगाने का कोई भी obligation नहीं है क्योंकि service charge service tax नहीं होता हाँ अगर वो यह बोले कि नहीं तो जरूरी है लड़ लेना सर उससे कहां लिखा है जरूरी है किस जगहां लिखा भाई जरूरी है उससे पूछ नहीं पास जाएगा वहांस नहीं देपाएगा और अगर वो गलती से बोल डे government के पास जाएगा क्या चल पुलिस में आजा कोजते हैं और कोहार। अगाहिंढ दोनों मेल कि देगे चल तो कोपचे में चल ऊख लुठेज और सिंपल सी बैता है अब यहाने कि पैसा गुड में आग में गे कूर में गाएगा ठीक क्लियर होगी कि सर्वी्स चार्ण आज के बाद कभी भी अगर बिल में देख लोगे बट पहली बात तो अच्छा दिहाना कई बार लोग क्या होता है बैठ के अपना खाना-पी भी अच्छी खासी होती है तो वहाँ पे गोर्णमें ने बोला हुए कि अगर जिस रेस्टोन को लगाने क्योंकि या रेस्टोन पिलिस के बनिगे मैं वही आज के बाद आपका एक काम होना चीए क्योंकि आप मनत पता लगना चाहे हैं कि आप कहीं पर भी ऐसा पील दिखें तो पहले उसे पूछ लिना कि service charge यहाँ पर क्यों लगाया है ठीक है रही तो clear हो गया अब last time मुझे बोल दो service charge service tax service tax service charge दोबारा बोलते है क्या service charge एक service tax है या tax नहीं है service charge actual में है क्या tip है जो उस restaurant के पास ही जानी है government के पास नहीं जानी बस यह पध्यान दें यह बात के लिए तो अब जाके यह बील आपके सामने clear हो गया तो आज अगर कहीं ऐसा बील दिखे तो इस पे रोज है क्रोस मीन्स अगर यह लगाए और वहां मेन्यू में लिखे तो ठीक है नहीं तो आप इसको कटवा भी सकते हो और एक बद आगे रहा कि मैं और बताऊंगा कुछ लोग ऐसे होते हैं जो नकली टेक्सी नोई इसकाट रहे हैं आज मैं कई सेंपल दिखा दूंगा सर कई क्यों क है यह था विखे जाते हैं समाल लाते हैं बिल कभी देखते ही नहीं उठा गे बिल में डाल दिया तो आज को बाद एक कम जरूर होगा आपको बिल जरूर चेक करने कि उस बिल में क्या लगा हो है यह बात क्लिए रही है चलो जी तो अब जाके यह हमारे 10 के 10 पैंट कवर हो यह बाइफर के शनम इसलिए करते हैं ताकि दोनों गवर्मेंट में लड़ाई ना हो ठीक है ना क्योंकि तेको अगर 18 रपे ध्यान सुना चलो एक बच्चे का कोशन आई कि मैं आप से कोशन पूछी लेता हूं इधर सुना ध्यान से ऐसा क्यों किया इसका रिजन बताता हूं कि कल मैंने बात आपको बताई थी कि cgst और sgst कोई बतागा कब लगता है कि माला सेम स्टेट में या दूसरी स्टेट में सेम स्टेट में यह बात तो क्लियर है अच्छा लक्षमी नगर लक्ष्मी नगर से एक समान मैंने बेचा पटेल नगर पटेल नगर भी कहां पे है, देली में और लक्ष्मी नगर भी कहां पे है, आपने बोलना इस बिल पे क्या लगेगा CGST और SGST, ये बात clear है मान लो मान लो मैंने एक समान बेचा, for example, calculator यह समान भी जाम है यह केल्कुलेटर हजार पे कहा है यह मालो हजार पे कहा है इसमें 9% CGST 9% SGST तो 90 रुपीस हो गया CGST 90 हो गया SGST टोटल हो गया double 180 बहुत कस्टमर मुझे कितने रिपर दियोंगे अच्छा 1180 अच्छा कस्टमर अगर मुझे 1180 दिये होंगे तो कहें सारे पैसे मैंने अपनी जेब में डाल ली होंगे या कुछ गवर्मेंट को भी दियोंगे कितने में गवर्मेंट को दियोंगे अब मेरा question आ गया बहुत ध्यान सुना सर क्योंकि बहुत सारा बचा गलती करता है अगर 180 मुझे payment करनी है गवर्मेंट को तो क्या ये बता सकते हो कि 180 मुझे payment कैसे करनी होगी मतलब पहले क्या 180 में central government को दूँगा फिर central government 90 रपे state government को देगी या मैं दोनों के count में 90-90 अलग-अलग deposit करूँगा पहले बता कोशन समझ आया बहुत अच्छी बात है कोशन समझ नहीं बहुत बड़ी बात है एक बात दुबारा से मेरा कोशन ये है कि बिल में 90-90 GST लगया है ये भी आपने क्लियर कर दिया कि ये 1000 पे मैं जेब में डालूँगा ये मुझे payment करनी है गोर्मेंट को तो अगर ये मुझे payment करनी है गोर्मेंट को तो क्या ये 180 मैं सारे central गोर्मेंट को ही पहले पे करूँगा फिर वो 90 स्टेट को देगी या मैं 90-90 दोनों के काउंट में अलग-अलग जमाख रहूँगा जो ये कह रहे हैं सर पहले दोगे central को फिर वो 90 स्टेट को देगी प्लीज हैंटरेस एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ और जो ये कह रहे हैं सर अलग-लग payment करनी पड़ेगी अलग-लग payment करनी पड़ेगी प्लीज है अलग-लग बालीज है वो बाकी क्या कह रहे हैं ऐसे मज़नी आता हां कई बच्चे ऐसे हैं बस बैठे अब मैंने कल भी कहा था कोई चाय कोई पानी कोई मठी कोई फैन कुछ भी खाना पिनों बता दिया करो कुछ आए तो नहीं पी पीनी तो नहीं आपको लग रहा है को चाय पीनी है आपकी आंखे लाल हो रही है कितने बस सो यह ते रात को 11 बजे और उठे कितने बस ने शे मलोब साथ गंटे की नीन साथ गंटे की नीन उसके बास साड़े साथ से लेकर अभी तक भी सो रहे हो पानी पीलिया करो बीच में चलो जी लास टाइम बोलूँगा ली दो तिन बच्चे हैं जो नहीं आंसर नहीं दिया जो यह कह रहे हैं सारा पैसा पहले सेंटल को जाएगा फिर स्टेट को देंगे फिर स्टेट को एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नू दस और जो यह कह रहे हैं अलग लग देंगे जी चलो अब मेरा उन बच्चों से कोश्चन है लो एक बच्चा कह रहा है चांदनी कह रही है सर अकर दिल्ली टू फ्रिदाबाट टानक्शन करेंगे जब भी CGST और SDST लगेगा नहीं लगेगा चांदनी उस टेम तो IGST लगेगा देली अलग स्टेट है और हर्याना अफरिदाबाद हर्याना में वो लग स्टेट है बच्चा इधर आंसर नहीं दे रहा बच्चा कह रहा है मैं अपना कोशन पूछूंगा ना लाइक इधर सु हम देंगे सेंटल को और फिर वो देगी स्टेट को मेरा उनसे कोश्ट है किस किस तका था वैसे किस किस ते अपने का था कई बच्चों ने का था मेरा अपसे कोश्चिन है आप एक बाद सोच ना मुझे आंसर देना आपने हजार पे का कैल्कुलेटर लिया उसमें आपने ग्यारा सो सिर पे लिये हजार पे जेब में डाले अब आप क्या पे 180 है आपने कारी पहले ये 180 ना मैं सेंटल गोर्मेंट को दूंगा और फिर वो सेंटल गोर्मेंट 90 भी एक प्रिंट के पास जाता फिर वह स्टेट को दे लिए मेरा कॉश्चिन है कि फिर वो दो जीस्ट क्यों लेकर आए पर दोसरा रिजन के है ध्यान सुना सोचना की मोडी जी के पास 110 पर चले गए के दुबल्स आपको नब्बेर पर चाहिए कि अब आप समझ सकते हो सें कैंटनी बनती है इसक्रेश्पर है मेन नबहर पर मोधी कहरें। हुआ प्लीज बिढ़ कर french नबढ़ प Kerry सब्सक्रा इस shutting तरह बोर्सियं कि तो हम यह जाए हैं वो तो स्टेट भाइसा पैसे मांगते रहा जाएगी और संट्र अभी आ रहें अभी यह प्रोब्लम है तो प्रैक्टिकली कितनी प्रोब्लम आती तो गोर्मेने का भाइसा भैलो इसी लिए यह दो जीस्टे बने कि तुमारी है कि 90 सेंटल की काउंट में और 90 सेंटल की को में जमक रहा है ताकि आपस में कोई भी लड़ाई ना हो तो यह बात ध्यांदना कि जब भी जीस्ट अपलेकेबल होगा अगर दो जीस्ट इसमें लगेंगे तो हमारी ही है कि 90 रहेंगे सेंटल गोर्मेंट को और फिर हम देंगे 90 स्टेट गोर्मेंट को यह बात क्लिए रहे जी ठीक है री चलो तो आई थिंक आपने मुझसे अगले महीने माला कुछ केस में मंतिली बेस भी है कुछ केस में क्वार्टरली बेस भी है वो डिपेंड करता है टर्न मतलब कुम सा वो तो अलगलग काम के लिए दिराता है अब सोच कि बोना स्टेट तो इतने बड़ी है क्या सारा जो स्टेट होती है क्या वो सारा काम टेक्स के पैसे से करवा सकती है नहीं तो वह तो गोर्मेंट कहते हैं दिको आज सेंटरल के पास source of income बहुत सारे है स्टेट के पास इतने का है तो वो तो सेंटरल की responsibility है हम एक chapter करेंगे अगला उसमें एक article 270 करेंगे उसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि सेंटरल गोर्मेंट, स्टेट गोर्मेंट को इतना पैसा contribute करेगी तो वहला जो स्टेट का revenue है वो तो ही है जो सेंटरल का revenue है उसमें से भी कुछ पैसा state का होता है फिक है दी? चलो, इधर देखना आप ध्यान से दी तो ये points हमारे clear हो चुके है अब यहाँ पे बस एक last point discuss कर रहे हैं, then फिर मैं आपको module में दिखाऊंगा कि आपके GST में chapter को उनकों से हैं और उसके बाद फिर मागे चलेंगे लो जी, अब एक point बसे last point है जी, ठीक है और फिर मैं आपको module पे दिखाऊंगा कि हमारे GST में chapter को उनकों से करने है एक heading लिखी यहाँ पे, एक heading आप में सोच के बताना जिनके भी rank आते हैं, जैसे आप में से भी कई बच्चों का आएगा और आसकता है 100% आसकता है, बस मानने की बात है के बर हम यह मान लेते हैं कि हमारा rank कैसे आसकते हैं, और इसमें समझ लिया कि मेरा rank आसकता है, वो starting से मिनत में लग जाएगा मेरा question बस यह है कि आप में से, माननो, जितने बच्चे सामने बैठे हैं, आप में से कुछ बच्चे पास भी होंगे 0.1% यह कुछ बच्चे का रह भी जाएगा, और कुछ बच्चे rank भी लिके आएगे बट मैं तो सब को बराबर पढ़ा रहा हूँ सुवे सेम क्लास में पढ़ा रहा हूँ कोई किसी बच्चे को special attention अलग से नहीं दे रहा, बट फिर भी कुछ बच्चे rank लियाएंगे, कुछ बच्चे अच्छे नमबर लेगाएंगे कुछ बच्चे ऐसे भी होंगे, बाइजस क्लियर उनका हो नहीं पाएगा अब सुना ध्यान से मैं समझाना क्या चारा हूँ कि तीनों के अंदर क्या difference रह रहाते है एक बच्चा कहता है सर अगर मुझे CA Inter में, टैक्स में नहीं मैं कहा रहा हूँ अगर चार पेपर हैं, आठ पेपर हैं अगर मुझे उसके अंदर अच्छे नंबर रेके आने हैं तो किस तरा से मुझे आगे बढ़ना पड़ेगा आपको मैंने last class के अंदर भी का था कि जब मैं CA बना फरवरी में मैं को एक ग्रूप देना था फिर डिसाइड किया कि बहुत देने हैं और मार्च अपरेल में second group की त्यारी भी की और first की revision भी की और बहुत group एक साथ निकाल दिया वो बता अलगया rank नहीं था मेरा बट बहुत ग्रूप मैंने एक attempt के अंदर निकाल दिया जो मुझे लगता है कि मेरे लिए बहुत अच्छी achievement थी क्योंकि last के दो महिने में second उठाना उसको पढ़ना first की revision करना कई बार बड़ा टास्क हो जाता है और CA final BSE मैंने first short के अंदर दोनों group निकाले दे बट उसके लिए क्या dedication चाहिए क्योंकि problem कैसर CA में आते तो बहुत लोग है या तो बीच में कई छोड़ जाती है या बीच में कई गूमती रहती है और बहुत कम लोग ये लगा लो आपने अगर सुनाओ वैस्टन देवी में एक अधकवारी की गुफा है उसमें से एक एक करके सर मैं देखके हरान हूँ कि 20-20% रिजल्ट आ रहा है जब मैं CA बना 2013 में आप उसका रिजल्ट चेक करोगे 6-7% था जब मेरी वाइफ CA बनी उसके अगले टमने नमंबर 13 में 3% आज तक की थाज़का सबसे कम रिजल्ट था तो उस 3-3% के अंदर भी लोग CA बनी है क्योंकि CA की इमेज वही है स्टार्टिंग से कि बहुत कम रिजल्ट आता है बहुत कम बच्चे पास होता बट आज तो 20% रिजल्ट कम नहीं होता 20 में समझ रहे हो 100 में से 20 बच्चे पास हो रहे है और 100 में से 3 बच्चे पास होना और 20 बच्चे पास होना ये बहुत बढ़ा फरक हो जाता है बट 20 के अंदर भी कई कही रहे है सर पास कैसे होगे तो आर सही एख बास सहर के चलना सर अगर आपका एम है कि बचले पहले अटेम के अंदर निकालना है और तो एक छोड़ रहा है बीच में चला से कर तो मैं भी एक दे देता हूं यह चल रहे है दुनिया हमारे नदर क्या कैलीबर है हमारे इंदर क्या बिल्टी है वो कोश्चों दो छोड़ी दो दूसरे के कैलीबर पे हम अपना डिसाइड कर रहे है अच्छा तू अभी पहले ग्रूप की कोचिंग स्टार्ट कर रहे है तो मैं भी पहले की कोचिंग स्टार्ट कर रहा हूं तू सैकिंड की कब लेगा मैं तो लूँगा है नमंबर से चल मैं भी नमंबर से लूँगा जब पढ़ाती तो की ने झी आ अपने मी रहला है कि व यूंड एयसे विकार की बात नहीं भी है कि कि ट्व को आई तो कुछ तो बोल ने है ये विगार की बाते है हम जब नहीं से घंदे पढ़े ये को तो भरा बहुंड 시청us है तो actual में मुझे बता कि rank लेने के लिए मेनत बहुत होती है ऐसे गभी rank ने आते सर अब बहुत बड़े achievement है सर तो सुना द्यान से मैं कहना है क्या चाहा हूं कि अगर आपको अच्छे marks लेने हैं या rank लेने है तो तीन चीरे आपके अंदर स्टार्टिंग से होनी चाहिए और अगर यह होंगी तो मैं दिखा दूँगा जिस अटेम्ट के अंदर आपका एक्जाम होगा अपना रजल्ट देख रहे हैं पास ही लिखाओगा फेल कभी लाइफ में देखोगे नहीं तो सबसे पहली बात मैंने लिखी है दर इस इस concept clarity और provision clarity इट मीन्स क्या एक बात मिने बताना जी चोथी क्लास से हम पढ़ना स्टार्ट करेंगे ठीक है चैप्टर वन हम स्टार्ट करेंगे तो मैं आपको पढ़ाऊंगा चैप्टर बन प्यारा हुरी चैप्टर बन के हम लाइने पढ़नी स्टार्ट करें आप सोच के ब सामने चार लाइन इंग्लिश की लिखी है उसका मिनिंग बता दिया वो तो इंग्लिश को हिंदी में कर लिए वो तो कोई भी कर सकते हैं फिर concept clarity है क्या concept clarity means कि यह लाइने लिखी क्यूं है कि इस आपका माइंड कोश्णिंग माइंड होना चाहिए कि सार अगर यह लाइन यहाँ पर लिखी है यह प्रोविजन अगर यहाँ पर लिखा है उसका रिजन क्या है वह आपने कहा यह section 45 5 यह कहता है यह 45 5 लेकर क्यों आए क्या problem थी क्या reason थे जिस दिन वो reason जानने के अंदर कैलीबर आ जाएगा ना जिस दिन वो excitement होगी आप देखना लोग को पढ़ने का मज़ा लगोगा और वही लोग लोग को समझ पाते हैं जो इंटरस्टे पढ़ते हैं अगर दिमाग में यह बैड़न लेके चलोगे यार पढ़ना पढ़ता है यार और क्या करें बता इसके पिना क्लियर नहीं हो सकते तो it means आप लाइफ को फिर बेकार लेके चल रहे हो it means आपको जबरदस् को गया उसम्में लिए उसमें को स्क्षिंस चेंडर को सउते हैं accounts कैसे चलेगा accounting standards के बेस हैं टॉक्से कैसे काम करेगा कट को कि ते अब जिसने एक्ट बनाया ऐसा तो नहीं होगा ना देखो इतना मोट एक्ट है इसमें सारे provision income tax के है ऐसा तो नहीं होगा इस act को बनाने वाले ने चलिया रहा संडे है wife भी घर पे नहीं है लोई लिख लेतने है मालब free बैठा होगा 2-3 गंटे free में ले लिखना start कर दिया ऐसे होगा क्या मार्किट में पुछना को इस तो problem चल रही होगी ना मैंने देखा वह यह person जो है यह tax evasion कर रहा है इसको रोकने के लिए क्या करना पड़ेगा लोग ना पड़ेगा तब लोग बनता है तो हर लाइन जो एक्ट में लिखी है हर लाइन का reason है वो reason जानना that is concept right फिर second चिर्क्या निकल क्या रही है जी बच्चा कहता चलो जी concept तो clear हो जाएंगे सबसे बड़ी problem आज की generation की retention सर retain नहीं हो पाता सबसे बड़ी problem कहता है सर retain नहीं हो पाता आपको लगेगा कई बार हमें होता ना कई बार आप कहते हो सर वो याद नहीं रहता सर वो याद नहीं आता दिमार में तो उसका सबसे बड़ा reason कि है जितनी हम कम revision करेंगे उतना हमें return कम होगा और हमारे revision करने के ढंग भी यह लग लग है जो बहुत गलट ढंग है लोग revision कैसे करते हैं जी यह revision चल रही एक्जाम में लिखना पड़ेगा revision चल रही audit करके जब question ही लिख हो गे तो हाथ तो रुक ही गई ना माप बच्चा जब पेपर हुआ साट नमर का हो गई भई साट का ही होगा बड़ी बाता साट का हो गया घर से एक question तो लिखके नहीं गया और पेपर साट का हो साट का ही होगा सर जिस बच्चे ने return practice ही नहीं की वो सोगा attempt कैसे करेगा और जिसने सोगा attempt ही नहीं किया वो rank कैसे लेकिया आएगा कभी सोचना अगर पेपर 70 का हुआ 30 नमबर जो छोड़े वो तो 0 हो गए है अगर वो ही 30 में कुछ भी लिख आते कुछ linking वाला लिख आते 30 वज़े से 5 को मिल जाते 5 वे अपने 0 कर दी क्यों पेपर पुरा नहीं किया क्यों नहीं पुरा किया क्योंकि आपकी वहां पे speedy नहीं बनी मैं कई बार देखता हूं सब्सक्राइब क्योंकि मैंने पेपर दिये ना उवेस इवादा मैं भी यहां से यहां हूँ पेपर देने जाते थे वहां पर कई बचे सोचते रहते थे क्या लिखें क्या लिखें अब सोचने में आदा घंटा निकल गया और फिर अरे पेपर पता नहीं कहां से यार पेपर बड़ा टफ आया था हाथ ही नी चला पेपर में हाथ तो तब चलेगा जब घर से कुछ प्रक्टिस करके होंगे अच्छा फिर उस अगन क्या रैंक कैसे आगया भाई इसका रैंक होडर खोंग पेपर दिया गया इसका ओूडिया रैंक वन है और उसके पास था सेम आपके बास था आपका माहिफ नी चला उसका माइं चल गया उसने भी 9 महीने बीच में दी होंगे उसने भी तो डेर साल दियोगा बीच में, उसका भी तो rank आया होगा ना, तो हमें ये देखना बढ़ेगा क्या issue आ रहा है, तो main बाद बस ये दियान देना जी, इसकी 100% responsibility मैं लेके चल सकता हूँ, इसकी मैं responsibility लोगा जी 50%, 50 आपकी है, जब भी हम class start करेंगे, class के starting में last class की revision कर और डेली बेस पर करेंगे, automatically इतना याद हो जाएगा ना, इतना याद हो जाएगा, आपको घर में याद करने की जुरूतनी होगी, but मैंने आपको कल भी कहा था, कि class के बाद मुझे कुछ नहीं चाहिए, class की ही revision करने में पस आदा घंटा दे देना, मुझे और कुछ नहीं करूँगा ना, आप यहाँ पर सबसेक्शन बोलोगे, सर इस सबसेक्शन में लिखाता, तो और तीसरी बात, सबसे में बत, presentation skill, अगर question मुझे आता है, बट present करना ही नहीं आता, number क्या मिलेगा, एक बच्चे के दिमाग में answer है, जैसे मालो question आ गया, उसके दिमाग में answer है, लिखना नहीं आ रहा, कैसे लिखना है, बताओ, answer number क्या मिलेगा, तो presentation skill, हम class के अंदर use करके चलेंगे, कि अगर theory based question है, तो कैसे लिखना है, provision based है, कैसे लिखना है, practical question है, कैसे table बनानी है, working notes कैसे बनेंगे, वो सारी बात हम class में करेंगे, तो इसकी responsibility भी मेरी है, इसकी भी म और यह मस सोचना की 6 गंटे से रहेंगा, 4 गंटे से आएगा, बच्चे मुझसे पूचते हैं, sir, कितने गंटे पढ़ना चाहिए, always यह बात है, कितने गंटे पढ़ना चाहिए, question ही गलत है, आप जितने गंटे पढ़ो, बस सही तरह से पढ़ो, आप अगर 6 गंटे पढ़ने के लिए, कई लोग होते हैं, sir, हुआ क्या, 12-12 गंटे पढ़ने के लिए बैठ जो, लोगों को पढ़ने का तरीका क्या है, यहां बुक खोल के बैठे, ओपर मुबाइल खुला हुए, घर में मम्मी ने दरवाजा खोल दिया, मुबाइल नीच आंडे किताब थी, और आपको भी देखना, sir, मुबाइल यूज करने के लिए दिमाग ठक जाता है, भोजाना, आपको भी चेक कर लेना, और आज का ट्रेंडी क्या है, सुबह उठते, मुबाइल, राग सोने से बहले मुबाइल, तो मैं यह चीज़े हैं, जो आपको ध्या निकाल रहे हैं, क्यों निकाल रहे हैं, क्योंकि अभी कोविड का टाइम चल रहा है, बचा पहले टेंशन के अंदर बैठा है, और अटक या पतल अगा, सी यह न करना छोड़ दे लो, यह रिजल्ट वापीस आएगा, सेम परसेंटिर पे, आप खुछ सोचना, इतरे से मार किसको देंगे, इंस्टूट को न, हमें सी यह बना दिया, जो मिली रही है, तो कहीं न अगर रिजल्ट तो मेंटेन होगा, और रिजल्ट मेंटेन स्टार्टिंग सही सब को बता है, कि आई सेगा कितना रहे, दस परसेंट तक, तो वो ट्रेंड वापीस आएगा, तो हमें त्यारी बीस की नहीं करनी, यह मैं सोचना कि आज बीसा कल भी बीस आएगा, हमें तैरी चलनी है कि अगर पांच परसेंट भी आए, तो उस पांच के अंदर मेरा नाम हो, और अब वेस बाद अगर पांच की त्यारी करेंगे, तो दस होगा, पंदर होगा, जितना भी होगा हमार नाम उसकंदर पक्का जाएगा, ठीक है, तो यह तीन चलनी बीस आपको ध्यान रखनी है, इनी के साथ मैं एक बार अपना बेसिक यहां पर खतम करता हूँ, लो जी, अब यहां पे, हाँ जी, अब यहां पे कुछ बात है क्लियर हो गई कि पहली बात तो सब्यक्त में क क्लारिफिकेशन केस लो, वो भी हमने देख लिया, फिर कौन-कौनसी बातें इंपोर्टेंट है, वो भी डिसकस कर लिया है, यह सारी बातें हमारी डिसकस हो चुकी है, अब मैं आ रहा हूँ जी, आपको मैं दिखाता हूँ, लो, जी, इंदर देखना आप ध्यान से लिए, यह आपके न इंस्ट्ट का मैटीरिल है, बुक आपको मेरी मिलेगी, बट मैं आपको दिखा रहा हूँ कि IEC AI ने हमारे GST में क्या क्या कवर किया हुए, जी, ठीक है, यह देखो, यह आपका पेपर नमबर 4 यहाँ पे लिखा हूँ है, और यह सेक्शन B, मतलब पार्ट नमबर B है, इन डारेक्ट टेक्स का, ठीक है रही, उसमें अब यहाँ पे एक बार चेक करना चीए, यह देखो रही, 100 नमबर का पेपर है, उसमें 60 नमबर का इंकम टेक्स है, इंकम टेक्स में उसको हम डिसकर्स करेंगे इंकम टेक्स में, ठीक है, और आपके GST जो है, सेक्शन B, 40 नमबर का है, जो हम सबसे पहले यहाँ पे स्टार्ट करेंगे, ठीक है, अब यहाँ पे ना, one by one, मैं ओवर्वी देने चारा हूँ, मतलब आने वाले, अब जो कल का लेक्चर, मतलब मन concept of indirect text, that is concepts and features of indirect text, और principal indirect text, पहले चप्टर हमारा यह है, इसका मतलब कह है, इसके नदर हमें क्या पढ़ने को मिलेगा, पहले समझ लेते हैं, एक बात मिले बताना जी, एक तो होते है direct text, एक होते है indirect text, कोई बताएगा direct text का मतलब क्या होता है, जी, जिसकी liability to pay, और बारेक्ट से परसन पे हो, चलो, और कोई बच्चा नहीं है, कि direct text किसे कहते हैं, नोर्मल, जो आपके निमाग में आ रहे हैं, कि सर हमारे यह साब से direct text ही होता होगा, जी, जो हम लोग directly government को pay करते हैं, ठीक है, और कोई बच्चा बताना चाहता हो, जी, जिस पे levy होता है, और बारेडन भी, उसी परसन पे आता है, वो direct text है, ठीक है, इन direct text किसे कहते हैं, IDT, लेवी किसी और पे हुआ और, बारेडन ट्रांसफर किसी और पे हुआ, चलो ऐसा करता हूँ, मैं अपने example देता हूँ, आप मुझे बताना कि यह text कौन से है, ठीक है, अब ही देखते हैं, उसका meaning कि है, इदर सुना ध्यान से जी, लो जी, एक बात मिने सोच के बताओ आप, यहाँ पे, एक word लिखा हुआ है, लेवी, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है, पे टू गॉर्मेंट, ठीक है, आप मुझे आंसर देना, एक text है, वो text मानलो Mr. X पर लेवी हुआ, और X नहीं गॉर्मेंट को पे किया, लगा X पर, और X नहीं गॉर्मेंट को पे किया, यह text क्या है, direct या indirect, direct text, चलो, एक text है, लगा X पर है, लगा X पर है, और payment जो गॉर्मेंट को की है, वो X नहीं नहीं की, X के बिहाफ पर Y ने किया, लगा X पर है, बड़ payment मैंने नहीं की, मेरे बिहाफ पर Mr. Y ने payment किया, गॉर्मेंट को, direct या indirect, डारेक्ट, यह भी direct है, यह भी direct है, अरा जो यह कह रहे हैं, नहीं सुना, जो यह कह रहे हैं, यह direct text है, एक, दो, चलो, और जो यह कह रहे हैं, indirect text है, चलो, जी, बताओ, यह direct है, indirect है, direct, direct text है, चलो, एक बर दुबारा से, चांदनी कह रहे हैं, यह direct text है, एक बर दुबारा से, जो यह कह रहे हैं, कि सर, मैं उपर वाले की बात नहीं कर रहा है, इसकी बात नहीं करा है, इसकी बात करों, जो ये कह रहे हैं कि सर ये वाला text जो है ने ये वाला, ये direct text है, direct, एक, दो, पीन, चार बच्चे कह रहे हैं, और बाकी सब क्या कह रहे हैं, indirect, अब सुना ध्यान से, जिनों ने भी indirect text कहा, that is incorrect answer, ये indirect text नहीं है, और इसमें गलती आपकी नहीं है, सर, इसमें गलती आपकी भी नहीं है, 90% बच्चा अपने दिमाग में चीज़ लेके चलता है, कि अगर हम directly pay करेंगे, तो direct है, अगर हमारे बिहाफ पर कोई pay करेगा, तो वो indirect है, जबकि low में definition ये नहीं है, जहां ये definition लिखी है, उसमें payment अगा तो कोई concept नहीं है, गोवर्मेंट को payment करने वाला कोन है, ये matter ही नहीं करता, low ये बात कहता है, कि ऐसा कोई tax, जिस person पे levy हुआ, अगर बैडन भी same person पे आएगा, तब वो direct tax है, payment कोई भी करें, सर ऐसा कैसे हो सकता है, भई levy किसी और पर हुआ, और बैडन भी same person पे होगा, तो फिर payment और कोई क्यों करेगा, इसका मैं example देता हूँ आपको, इसका example मैं आपको देता हूँ, आप में से किस-किस बच्चे ने कभी नाम सुना है, TDS, सिर्फ एक बार handless करो, सिर्फ TDS कर इसने नाम सुना है, TDS, almost, सबने ही सुना है, कोई ऐसा बच्चा तो नहीं है, नहीं सुना, सबने सुना, चलो, अचा, आपने कहां सुना है, वैसे, कहां सुना है, ओधेस, शेर होल्डर को दिटिया है, चलो, जी, चलान, चलान, कम्पनी अकाूंट्स में, अचा, आपने से किस-किस के फादर साव, salary class person है employee है किसी company के 1, 2, 3, 4, 5, 6 ये 6 लोग तो perfect समझ पाएंगे अब जिनके father salary class है आज आके काम करने आपने पापा से एक बात पूछने है salary नहीं पूछनी salary कितनी आपकी ये नहीं पूछनी पापा से एक बात पूछनी है कि पापा जब आपको salary मिलती है मलब पैसे मिलते है company से तो उसमें क्या company वाले कुछ tax काटते हैं आप बोलेंगे yes सर जब किसी employee को salary मिलती है तो जिस company से salary मिलती है वो company वाले उसमें से कुछ tax काट के जमा करवाते हैं उसको बोलते है TDS और इवन TDS सिरफ salary पर नहीं कटता और भी काफी सारी payment है rent पर भी है commission पर भी है brokerage पर भी है lottery पर भी है interest पर भी है काफी जगाँ पर TDS है बट मैं example लोंगा salary का बहुत द्यान से example को सुनना अगर यह point क्लियर करना चाहते हो यह तो फिर आप दुबारा यह गलती करोंगे सुनना द्यान से माल लो इस बच्चे के फादर का नाम है for example Mr. X ठीक है और आपके फादर माल लो Reliance Company में काम करते है इनके फादर माल लो Reliance Company में काम करते है इनके फादर की salary जो है ना पूरे साल की माल लो 6 लाख रुपे है 6 लाख रुपे की salary है और income tax में लिखा हुआ है कि अगर आपकी salary 5 लाख से उपर है ठीक है तो TDS कटेगा माल लो क्या लिख है actual में वो छोड़ दो 10% TDS कटेगा ठीक है अगर salary 5 लाख से उपर है 10% TDS कटेगा salary कितनी अच्छा बोलने की कोशिच करो 6 लाख क्या इस पर TDS कटेगा नहीं कटेगा किस rate से 10% तो क्या आपका नाम क्या है संस्कृति क्या संस्कृति के फादर को क्या संस्कृति के फादर को पूरे 6 लाख मिलेंगे क्या कुछ कम मिलेंगे कितने मिलेंगे 5,40,000 क्योंगी 6,000 पर TDS कर जाएगा मतलब कमपनी वाले क्या करेंगे 6,000 पर इसमें से टेक्स कार्ट देंगे कमपनी वाले क्या करेंगे इसमें 6,000 पर इसमें से टेक्स कार्ट देंगे और संस्कृति के फादर को पांच लाग चालीस दार पे की पेमेंट करते हैं कोई दिक्कत तो नहीं है मेरा पूरी क्ला से कुष्टन हैंजी नहीं नहीं पांच लाग से ओपर जाने के पर 10% कटेगा मतलब एक्सेस वेल्यू पर नहीं TDA समेशा पूरी वेल्यू पर कटता है अब सुना द्यान से मैं कहना क्या चाह रहा हूँ 60,000 यहां पर आ गई पांच आलीस दार चल लगे इसमें कोई दिक्कत हो नहीं इतना प्दो इंकम किस ने कमाई है कंपनी ने पैसा कमाया या संस्कृति के फादर ने कमाया अच्छा एक्स के इंकम एक्च वे थी कितनी 6,00,000,000 5,00,000 टैक्स कितना कट गया 60,00 अपली जहां सुना इतमें संस्कृति के फादर ने इंकम कमाई तो गोवर्मेंट इनके फादर को बोला कि आपने इंकम कमाई है तो आपकी income में tax लगेगा वही आपने income कमाई तो आपकी income में tax लगेगा इन्होंने कारी कोई दिक्कत नहीं it means लगा x पर और जो burden है चेक करो संस्कृति के father की salary में से टेक्स कटा है it means tax का burden भी किसकी जेपर आ रहा है x की जेपर बड़ government को देने वाले तो लगा किसी ओर पर और payment करने वाला कोई और है और burden same person पर है that is direct tax तो पहली बात वार यह समझ के जाओ कि direct tax का मतलब यह बिलकुल भी नहीं होता कि payment वही करेगा direct tax means levy and burden अगर same person पर होगा तब वो direct tax है तो लगा भी इसके ओपर है अगर burden भी same person है तब वो direct tax होगा अगर burden किसी ओर पर होगा फिर वो बन जागा indirect tax अब मैं example देना उपको IDT का आपने बोल देना जी हल्दी राम, डॉमिनोस, मेकडी, पीज़ाट तिकर यह इसफे जी एस्टी लगता है और GST is a type of indirect tax एक बात मुने सोच के बोलना जी आप हल्दी राम में गए माल लए बच्चा मैं हल्दी राम की दुकान हूँ यह बच्चा हल्दी राम मेरे पास आया इसने का सर एक रार के चोरी चाहिए तो मैं करी कोई बात नहीं मैं करी 100 रपे की है इसने मुझे 100 रपे दीए और मैंने स्वल अपनी जेव में ढाली ध्यां सुना मैंने क्या किया इस बच्चे को रार के चोरी सेल की मैं लए घुट्स की सेल की ना तो गोर्मेन ने क्या पोला कि अगर कर बिसन गूट्स की सेल करे अब इस पर GST लगएगा कि मेरा पूरी क्लासे कोशन है गुट्स की सेल करने वाला कोन है हल्दी राम जिएसट पर हलदी राम बहुत क्या इसॽट का बिटन है हलदी राम की जोफ में हन mundial ङपर अचWOR्त klar ऑट दाला वहां क सचर्च करना, सब्सक्राइब का अब आपको आज इत्ने भी टेक्सेशन लो होते हैं वो कही ना कही से बनते हैं उन्दिया के सर्थार में तीन लिस्ट होती है, union लिस्ट हो गया, state लिस्ट हो गया, concurrent लिस्ट हो गया, यह तीन लिस्ट होती है, ठीक है, अब उस तीन लिस्ट में, किस लिस्ट से GST बना, GST बनाने वाली कोन है, अब भी देखेंगे, GST बनाने वाली कोन है, किस government ने बनाया, कैसे बनाया, यह सारी बत बिल्कुल बेस क्लीर हो घंभी आपके दिमाग में काफी ऐसे बरी हूए को गलत आपको बता नहीं तो किई przeci यहां ऑगी पादाने वाली है तो इंडिया के सच्टान tomar आप अगर इन्दीवें तेन Bref Germans च्रिक्ड वोड और और अगर आपको मैं एक लाइन बोलूँ को अगरा के कि एक्चुल में GST किसी भी लिस्टे नहीं बना आज GST इंडिया के सविधान में किसी भी लिस्ट में नहीं है क्यों नहीं है उसकी क्या रीजन है और अगर तीनों लिस्ट में कहीं पर भी नहीं है तो आपके दिवांग चेप्टर नंबर वन की है, ठीक है रही, उसके बाद आपका यहाँ पे चेप्टर नंबर टू है, GST law and introduction including देखो constitutional power, किस लिस्ते बना, कैसे बना, और levy and collection of CGST and IGST, application of GST law, concept of supply, reverse charge exemption, composition levy, इदा सुनो देहां से, अब आपको थोड़ी-थोड़ी बातें बताता हूं जा, अब यहाँ पे देखना ची, levy and collection of CGST and SGST, दो वर्ड लिखे हुए है, पहला वर्ड कौन से है, और दूसरा वर्ड कौन से है, collection, यह दो वर्ड है, इन दोनों को ना समझना बहुत जरूरी है, कि levy का मतलब क्या है, और collection का मतलब क्या है, इसे सुनो धिहां से, आप मुझे answer द बोली थी, कि income tax में एक exemption limit है, याद है कुछ आपको, कितनी है, 250,000, अगर आपको ध्यान रहा है, मैंने कहा था, डाइलाक की income exempt होती है, income tax में, यह बात मैंने कल आपको बोली थी, yes या no, yes, हम मुझे answer देना ची, बच्चा कह रहा है, union list, state list, concurrent list, ओके, इधर सुना ध्यान से अब मुझे answer देना, example लेते हैं, क्या ना मैं, रिशब, मालो रिशब है, Mr. R है मालो, रिशब, इनकी income ना, इनकी income पूरे साल में दो लाख रुपे है, पूरे साल में दो लाख रुपे कमाएं, और second case, मालो दूसरा case ले रहा हूँ, Mr. R ने पूरे साल में चार लाख आए, answer देना ने, सोच के, अब अगर income दो लाख रुपे है, इतना पता दो, क्या रिशब को tax pay करने है, yes या no, answer नहीं आ रहा है, yes या no, no, रिशब की income चार लाख रुपे है, सुन लो पहले, बड़ ये चार लाख रुपे की income, रिशब की, मालो agriculture income है, और agriculture income, income tax में exempt होती है, मैं पहले ही बता दू, agriculture income, income tax में exempt होती है, उस income के कोई भी tax नहीं लगता, ये चार लाख रुपे की income पर क्या tax pay करेगा, answer is no, यहाँ पर भी क्या रहेगा, जीरो, अब बहुत ध्यान से मेरी बात को सुनना, रटने और समझने में, बिलकुल माईने से फरक होता है, करीवर बच्चों को रटना अच्छा लगता है, किसा रटवाद हो, बस याद हो ज इसका reason क्या है, सुनो पहले सुनो, इसका reason क्या है, सुनो पहले सुनो ना लाग सुनो, इसका reason क्या है, कि यहाँ tax लेवी ही नहीं हुआ, यह लेवी हुआ, बट collection नहीं हुआ, जो यह कह रहे हैं कि सर यहाँ पर tax लेवी ही नहीं हुआ, लेवी ही नहीं हुआ, चलो, और जो कह रहे हैं सर लेवी तो हुआ बट कलेक्शन नहीं हुआ दो बच्चे कह रहे हैं क्लास में कि सर लेवी हुआ बट कलेक्शन नहीं हुआ तीन बच्चे कह रहे हैं और बाकी सब कह रहे हैं लेवी नहीं हुआ तो मतलब मैं यहां पर लिख सकता हूं कि कुछ बच्चे कह रहे ह सर लेवी तो है बट क्रेक्शन निया चलो देखते हैं भी सभी कि है अगले प्याओ जब इंकम टेक्स में धाई लाग की लिमीट है धाई लाग तक कोई भी टेक्स नहीं है धाई लाग से ऊपर टेक्स लग सकता है इंकम इसकी चार लाग रुपे है बट ये अगरिकल्चर इ नहीं हुआ या लेवी हुआ बट कलेक्शन नहीं होगा जो यह कह रहे हैं लेवी ही नहीं हुआ जो कहने हैं लेवी ही नहीं हुआ चलो और जो कह रहे हैं लेवी हुआ बट कलेक्शन नहीं होगा मालग दोनों में ही कई बच्चे हैं कुछ बच्चे राम से बैठे हैं इट पिस यहां पर भी दोनों अंसर हैं कि लेवी नी हुआ और यहां पर कह रहे हैं कि कलेक्शन नहीं हुआ अब मुझे आंसर देदे न जी सोच समझ के आपने दोनों में काम कर दिया क्योंकि दो answer मैंने बोले और दोनो answer आप क्या हुआ है अब main समझने वाली बात है सा मैं क्यूं समझाना चाहा हूँ क्योंकि यहां पर दो word है लेवी एंड कलेक्शन सरे एक बात में सोच के बोला लेवी ना होने का मतलब क्या होता है अगर मैंने बोला कि मेरे उपर टेक्स लेवी ही नहीं हुआ तो लेवी ना होने का मतलब क्या है लेवी ना होने का मतलब होता है एक्ट ही ना लगना लेवी ना होने का मतलब होता है एक्ट ही ना लगना सर ये income tax act ये income tax act एपली केबल ही तब होगा जिसकी income धाई लाग से उपर होगी अब जिस परसन की income ही दो लाख रुपे है तो भाई साथ उस पे तो एक्ट ही नहीं लगा और अगर एक्ट ही नहीं लगा तो क्या बाते collection की होगी होगी ही नहीं क्योंकि लेवी नहीं हुआ सार बहुत द्यान सुनना बिल्कुल छोड़ा फरक है इस एक्ट में यहां पर पहले दूसरे पेज़ पर लिखा हुआ है कि धाई लाग के बाद ही एक्ट लगेगा अब अगर मेरे इंकम भाई साब दो लाख रुपे है तो एक्ट ही नहीं लगा और एक्ट ही नहीं लगा का मैडरा है क्योंकि जब लेवी नहीं होगा तो क्रें 278 अब अगलें सब्काना से ही इंकम चार लाख रुपे एं इंकम by एं कर एंगरिकल्च्र इंकम है और ऑर लिखैरिकल्च्झेम ए एक जंक में लैुकल्य में लैवी है न्हीं हुआ बट क्लेक्शन नहीं हुत हुआ बट इस Income Tax Act में Section 10 है वो कह रहा एक्रीकल्ट्रिर इंकम एक्जम्ट है तो इट मीज एक्ट लैभी तो हुआ लगा तो है बट किसी वजह से क्लेक्शन नहीं हो रहा इसको बोलते हैं Noe Collection मेरा समझ मेरी पर लैभी तो हुआ बट क्लेक्शन नहीं होगा मैं नॉर्मल अपने बैचले में एक्ञामपल दीता हूं जिन बचों को भी भी समझ में नहीं आ रहा जाएं दो साल के बाद फेस्टू फेस क्लास इसस्टार्ट देरे-देरे face-to-face class कम हो गए थी आद दो साली हो गए तो नब पहले face-to-face class चलती थी उस तेम बच्चा काफी होता था क्यों जब कोविड का टाइम नहीं था तो बच्चा राम से आता था और अब वो पहले वाली बात तो रहेगी नहीं कोई सिंबल सी बात है बच्चा online class ट आप प्रoga आसे द क्लासी होंगे Feels old hours mad me गरिया क्लास साथ बच्चंदी आगया है पूरे class ख़ाली पढ़ी है पई गोरा ओडरिटॉरियम ख़ाली पड़े बच्ट रहे से अथए आज। थे-द्युष मी, अदर बैठना पसंदी hole नहीं क्यूं क्यूंकि उन डेग सा-जो क करें हैं कोलरिंग के सब कुछ उखाना पिने का समा आप तरह से आज कल तो एक एक बच्चा दिख रहा है बट कई बार भीडवे बच्चे दिखते नहीं नहीं है अगर ओडिटोरियों में फूल होगा तो पीछे वाल लास के अंदर बच्चा क्या कर रहा है कि बार नहीं नही है और कई बच्चे क्या करते हैं लेट भी होंगे मालव साठे साथ क्लास है साथ 35 पे आएंगे वह पहली रो में सीट देखेंगे होते हैं कई बच्चे कि मुझे फर्स्ट के अंदर ही बैटना है क्योंकि उनको लास में में भी समझ में नहीं आता ठीक है तो एक बच्चा अब हुआ क्या पुरानी उस टाइम की बात करना हूं से दो तीन साल पहले की बैच फूल होता था क्लासिज फूल होती थी तो बच्चे आते थे अब होता क्या था कि मालव फर्स्ट रों के अंदर बैच बैठे हैं सेकींड थर्ड पूरा लास ता क्लास की टाइमिंग आठ साध् वजे तो मैं आठ वजे का मलब आपको मैंने पहले मिन साथ मीन साथ साथ आप तो आपने देखा होगा कि साथसा नोर्मली हमारी क्लास तीस उकतिस पर स्टाट हो जाती और ऐसा पूरे बैच के अंदर रहेगा ऐसा पूरे बैच मेरेस अब हूँ ऑने पूरा क्लास मी मैंने स्टार्ट की अब पूरा क्लासिज कि श्रट्टि को लगते यहां कि ठीछ डैगा टाइम खराभ दो इस बच्छे के लिगा नए रिवखे लेट आते हैं बजने नहीं आप तो राम से बच्चे आगे बैठ सकते हैं बट पहले इवन हमारे टाइम में आपको हरानी होगी 2013 मेरा फाइनल क्लीर हुआ दस के अंदर में CIP से अंदर था क्योंकि धाई साल की ट्रेनिंग के बाद ही इसे फाइनल दे सकते हो तो हमारा 16 गुरूप था और ऐसी लाइन में सीट रिजर्व होती थी पूरी लाइन हमारी कैसे रिजर्व होती थी एक पे बैग एक पे कोपी एक पे पैन ऐसे पूरी देट आया कोई बच्चा फर्स में चार बार बैठें बैठेंगे तो इकटे बैठेंगे पूरी सीट रिजर्व होती थी अब हुआ क्या कि उस टेम जैसे हमने पढ़ाना स्टार्ट किया मैंने अपनी क्लास के अंदर भी देखा क्या बढ़ी बढ़ी बात भी निया सीट र कर लिए तो बैच चल रहा था बेबी मेसेज कर दिया होगा कि पंदरा मिना लेट हो जाओंगी तो सी डिजर्व कर लें नहीं तो फिर देख लेना ब्रेकव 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 हो जाएगा बच्चा डर गया घबर आ गया बच्चे ने बस्ता रख दिया अपना बैग रख बइबी से पहले बच्चा ऊवर गयां अब बिच्चा कोना सिट खालि प्रक्ष वकोत गई उसको लगा फस्ट एक खाली पड़ी है उसकी नदे अगयी सीट पर अरो उसने कुछ नहीं गया ऐसे इसको पगड़ा दी और यहां बैठने लगए यह कह रहा है तो को दिखने नहीं सीट रिजव है यहां पर उसने का भाई सीट रिजव है सबाट बच चुके में को क्लास देनी है बिकार के बात कर अपना बैग हुटा और मुझे यहां पर बैठ ले दे और नहीं नहीं मेरी बेबी इससे तो मुझे ले अलग नहीं इंवेंशन मिर्जापूर मुझे ले उनकी पूरी अब बच्चा कहता है अच्छे बढ़ मुझे ले ना तू अब उसने क्या कि भाई साब लड़ाई स्टार्ट हो गई मैं मैं डिस्रव हो क्लास कंदर मैंने का चल क्या रहा है क्लास में मै तू नहींificación इस बच्चेने तो अब हुआ क्या व तू भाई ने गलई थे प्यार बादेख लूगा ईस बच्चे की यह बाद कई त्यक्या गढ़े किया नहीं उसनने क्या कि उस्टचेने क्या क्या एस ने क्या पकड़ने क्या तू बढ़ा ससलिट तो बढ़ आर देख ल इस बच्चे ने क्या कि उसकी गरदन पगल ली सब कर तु बहार चल तु जार बहार देख लूँगा मतलब कि इस बच्चे की पिटाई लेभी तो कर दी जैसे बहार जाएगा दे थपड़ पर क्लेक्शन स्टार्ट हो जाएगा देख लूँगा मतलब भाई तेरी पिटाई लेवी हो चुकी है अब जैसे तो बहार जाएगा दे थपड़ पे थपड़ क्लेक्शन स्टार्ट हो जाएगा लगां के दोनों भाई बनेंगे क्या होगा कुछ नहीं पता भी बट बात में लड़ाई हुई नहीं हुई मुझे इस बात का नहीं पता बट मैं कहीं बार कहा हुआ है वाप तो नोर्मली क्या कहीं पर बैठ जो और आम से सीट मिल जाती है बट पहले ऐसा होता था सर क्योंकि अबकि पहले एक लास में 8800 बात्य थे तो अब लएकर पहुने के बात करों अगर दोर से अगर बाल कर निससे देखो गें तो बहुत चोटव सा होगा रिकली और फिर वह लगता है लास में बैठना पड़ेगा तो भ्या चेमरे पूंजाओ तो इट मेंज अब मैं चेहनगे लेवी क्लेक्शन मींज क्या हो गया लेवी मेंज क्या हो mart लगना ऑपत कशन लाप किसी वरसे पैसा नहीं लिया गया exemption मिल गई तो उसको क्या बोलेंगे note collection यह बात क्लिर है जी तो यहाँ पर यह बात है हमें discuss करनी है levy and collection के बारे में अब यहाँ पर एक point है concept of supply including एक बार बोलना क्या लिखा हुए composite and mix up अब balance जो मेरी class है जी बस इस line के उपर है और कुछ नहीं है एक line मैं पढ़ाना चाहता हूं उसका मुझे आप अंसर दे देना chapter 1 के notes लाए हो वैसे जो मैंने कल दिये थे चलो नहीं भी लाए तो भी कोई दिक्कत नहीं अब वैसे हमें जुरुत नहीं है मुझे बस एक line पढ़ानी है आप यहां से भी देख लेना अभी रहने दोस्कों बार मत निकल उठन लग जाएगी लो जी ये रज ये आपके सामने एक बार बोलना क्या लिखा हुआ जी है आपके सामने इंडिया के सविधान का इंडिया के सविधान में आपके सामने उसका क्लोज नंबर 12A है जिसमें GST की डेफिनिशन दिवी है बस आज हमें कुछ नहीं करना इस डेफिनिशन को रीड करना है और उस line को आपको समझना है एक बार ना इसको अपने तरीके से पढ़ने की कोशिश करो कैसे पढ़ते हैं अगर मालों कोचिंग ना ले रहे होते और अगर हमें कोई बोलता कि भाई GST की डेफिनिशन पढ़के बताना तो हम किस तरह से पढ़ते हैं आप उज एक बार पढ़ते हैं क्या लिखा बोलना गूट सेंड सही तरह से बोलो जी गूट सेंड सर्वीस टेक्स सर्वीस टेक्स दुबारा बोलो गूट सेंड सर्वीस टेक्स मीन्स बस आगे नी चाहिए मुझे ही रुख जो तीन बार ये लाइन दुबारा बोलो क्या लिखिया है गूट सेंड सर्वीस टेक्स मीन्स एक बार फिर बोलो गूट सेंड सर्वीस टेक्स मीन्स एक बार फिर बोलो गूट सेंड सर्वीस टेक्स मीन्स अब ध्यान सुना यहाँ पे एक वर्ड लिखा है means कोई बताएगा means का मतलब क्या होता है means का मतलब क्या होता है exhaustive जी मतलब बहुत बढ़ी है means का मतलब होता है मैं गो तो पता इंद मैं लिख लेता हूँ इदर सुना दिहां से sir अगर यहाँ पे sir हमें नोट्स नहीं मिले chapter 1 के pdf भी नहीं मिली हनुमन्त और चान्नी नोट्स नहीं मिले नोट्स आपको ना mail आ गए होंगे और अगर mail नहीं आए तो आज मैं आपको नोट्स भी जवाद हूँगा ठीक है चलो इदर सुना दिहां से जी एस्टी इन्क्लूड्स जी एस्टी सच एज जी एस्टी नेमली और एक लाइन और लिखनी है मुझे जी एस्टी बाए वे ओफ अब बहुत न्यान सुले ना जी लोग की कोचिंग किस किस कि स्टार्ट हो गई कई हो की हो गई अच्छा लोग की कोचिंग में अपने देखा होगा company means पढ़ाय होगा अगर पहली क्लास के अंदर है company means आपने कभी भी definition पढ़ी होगी means नोर्मली करी पर means हमें मिली जाता है अब नोर्मली आज तक हमने means का मतलब क्या समझा कि means का मतलब मतलब मींस का मतलब मतलब नहीं होता सर्फ पांच लाइन लिखी है GST means GST includes GST such as GST namely और GST by way of इन पांचों में से एक लाइन हमें दिख रही है GST means अगर यहाँ पे GST includes लिखा होता लोग बनाने वाले ने अगर GST includes लिखा होता फिर meaning क्या होता अगर GST namely word लिखा होता फिर meaning क्या बन जाता अगर GST such as word लिखा होता फिर meaning क्या बन जाता और अगर GST by way of word लिखा होता फिर meaning क्या बन जाता ऐसा क्यूं कह रहा हूं जितनी definition पढ़ोगे इन पांचों में से एक word देखने को मिलेगा और हम इग्णोर कर देते हैं क्योंकि हमे और आपको क्या लगता कि definition यहां से स्टार्ट हो रही है सब definition का main point यह है यहीं बताते है definition है क्या आगे दो बेकार की बाते हैं अभी अब ज्यान सुना कहना क्या चला हूं कि अगर GST means लिखा है तो पहली बात means का मतलब मतलब नहीं होता means का मतलब होता है exhaustive कि GST में यही cover होगा जो यहां पे लिखा है और कुछ cover नहीं होगा मैं दो लाइने बौलूँगा जी GST में यह भी cover होगा और GST में यही cover होगा कि यह दोनगा winning same है या अलग है अलग है अगर मैंने बोला कि GST में यह भी cover होगा तो यह भी का मतलब है कि यह तो cover होगा और भी कुछ cover हो सकता है मैंने गुमने चलते हैं और मेरे साथ ये भी जाएगा मैंने गुमने जा रहे हैं और मेरे साथ ये भी जाएगा तो ये भी का मतलब क्या है ये ही जाएगा ये भी जाएगा और भी जाएगा और भी जोग जाएंगे मैंने गुमने चल रहे हैं और मेरे साथन में यहीं जाएगा अब बताओ क्या हो गया। यहीं जाएगा और कोई नहीं जाएगा। कि यह फर्रक है Miins में और intervals में। तो आज के बाद life में कभी भी definition में अगर यह देख मोग Way कि this includes तो includes means inclusive definition कि ऐसा मैं क्यों कहा हूँ लोग स्य बन जाते हैं उनको पता ही निए एक लाइं डागाक अन्स द्रॉड करने के लिए और यहां पे लिखा था मालों सेक्ट मालों इंट्रुड लिखवता एक लाइंड आया क्या अद्शार कि बताना मैं घ्स्ति में कवर हुआ नहीं हूँ बच्चे ने एक्ट खोला एक्ट भी लिखा था जीएस्ट इंग्लिउड देस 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 बच्चे ने सारे प्रफ्पाइंट चेक हिए कर आप तो कवर नहीं हो क्यμεने की वह हम परिनीन किकी तो सौन् progress पाले की कर दिखाई नहीं दूसरी से के पास गया उसने ग्रीकर वह सकते हो तो करा हम कवर और स्क कर तो करा ऊसको उसको लोग पड़ना नहीं आता क्योंकि उसने कैसे कह दिया कि आप यहां से कावार ही एक्जाम्पल हैं बस उसके लाव और भी चिरे कवर हो सकती है और आपका काम भी यहां पर आ सकता है क्योंकि इंक्लूट्स वर्स है हाँ अगर मीन्स वर्ड लिखा होता और फिर यहां पर कवर नहों होते फिर भगवान श्रीकिस्टिम अगर धरती पर आ जाए भगवान बोल इंक्लूटीव एग्जोस्टिव है एक्जोस्टिव ओल्वेज यह बाद ध्यान देंग आच चाहा बच्चा कहता है सर्सचेज अपने बोल दीना सुच अपने बोल दिना मव और शुट अच्च अज इन वींस क्या होता है सुट्ट फिर यहां पर देने मेंस यहां पर भी by way of word आएगा exhaustive तो तीन वर ध्यान देना means namely और by way of means exhaustive exhaustive means कि जो हम पढ़ने जा रहे हैं उसमें ये ही कबर होगा और कुछ कबर नहीं होगा अगर कल कोई मुझे भारसा के बोल दे कि सर इसमें ये भी कबर हो सकता है मैं साफ बोल दूँगा नहीं भाई कबर नहीं हो सकता क्योंकि means लिखा है और अगर यहां includes है yes such as है और अगर फिर मुझे से वो बोले क्या ये भी कबर हो सकता है answer is yes cover हो सकता है reason क्योंकि बाहर includes है और बाहर such as है मैं समझ पारे हो जी तो आज के बाद जब भी definition पढ़ोगे किसी भी एक्ट के अंदर पढ़ोगे बहुत ध्यांस से बढ़ना definition को पढ़ने का तरीका होता है त्रीकरी अब आगे पढ़ते हैं जी लोग एक बार दुवारा बोलो GST नहीं नहीं GST आगे क्या लिखा हो है ये क्या लिखा है GST means GST GST सबके आवाज नहीं आ रही GST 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 inclusive exhaustive inclusive exhaustive inclusive exhaustive exhaustive means ये भी कवर होगा ये ही कवर होगा ये ही कवर होगा और कुछ कवर नहीं होगा अब आगे पढ़ते हैं जी लो जी अब देखना वो क्या लिखा है जी आपे वो ये कह रहे हैं GST means आगे देखो रही कह लिखा है GST means बोलना आगे Any tax on Sale आप मुझे रोक नहीं रहे Any tax on sale Manufacturing बोलो ना Service Entertainment क्या लिखा है Supply ये बाद ध्यान देना GST means Any tax on sale नहीं लिखा Manufacturing नहीं लिखा Entertainment नहीं लिखा Service नहीं लिखा Supply लिखा है बच्चा क्या फरक पड़ेगा बहुत मेजर फरक पड़ेगा बहुत मेजर फरक पड़ेगा मैंना कल भी कहा था कि अगर बोलोगे सही तो लिखोगे सही गलत बोलोगे तो गलत लिख्या होगे सर तभी नंबर नहीं मिलते फिर फ़िवार बच्चा कंपनी लोग के अंदर पेपर के अंदर Member के देगा शेर होल्डर Member के देगा Member के तनह नंबर ही नहीं आ रहे Number क्यों आँगे भाई नहीं इंसूट किसले नंबर देगा आपको तो कि मेंबर सोशेर अगेंदर फरक होता है अगर आपने एक्स्चेंज कर दिये इंटर्चेंज कर दिये काम तो गलत हो गया ना अब सुना द्यांसे मैं कहना क्या चला एक बच्चा कहते है सर भी आप कहरे हो जी एस्टी जो है टेक्स है और वो सप्लाई की बात कर रहे है कि हो सप्लाई पर लगेगा क्योंकि टेक्स वोन सप्लाई सप्लाई पर लगेगा बड़ी जो बाहर हल दी राम सभी भी चे जेश्टी है वो आप शूंसन डैन stellt क decree क पनमारे और सभी चेश्टी है स्भी चेहं कि यहिएं और आप कह रहे हैं सप्लाई अब सुनना एक लाइन जो मैं बोलूँगा बहुत काम की लाइन बोलूँगा सेल पर GST लग रहा है इसका मतब ये नहीं है कि GST सेल पर है सेल सप्लाई की डेफिनेशन में कवर होती होगी इसलिए सेल पर GST लग रहा है सर्वीस पर GST लग रहा है इसका मतब ये नहीं है कि GST सर्वीस पर है सर्वीस सप्लाई की डेफिनेशन में कवर होती होगी इसलिए सर्वीस पर GST है पता नहीं मेरे बाद समन में आरे हैं नहीं आरे है एंटर्टेंडमेंट पर GST लग रहा है it doesn't mean कि GST entertainment पर है entertainment supply की definition में cover होता होगा इसलिए entertainment पर GST है मतलब कभी आप ये नहीं बाहर जाके बोलोगे कि sale पर GST है और अगर बोल रहा है तो सही करोगे किसी ने बोला sale पर GST है नहीं sale supply में cover होती होगी इसलिए sale पर GST लग रहा है आप बोलोगे हमेशा क्या कि GST supply पर है और जो मैंने बोला GST supply पर एक दिमाग में question आया क्या कि supply में क्या क्या आता है question आया ना और आपको मैं दिखाऊंगा GST में अगर हमारी 40-45 class लगनी है तो मेरी 4-5 class इस word के ओपर है supply के ओपर और ये GST की backbone है supply समझ में आ गया almost GST समझ में आ गया क्यों आप खुद देख सकते हो GST की definition में पहला वाईडी supply है और अगर किसी को यही नहीं पता कि supply में क्या आएगा और क्या नहीं आएगा वो क्या बाहर consult कर पाएगा या वो क्या answer लिख पाएगा कि GST किस पे है और किसी को भी देख लो service पर GST है sale पर GST है इस पर GST है उस पर GST है सब बोल गलत रहे हैं technical गलत बोल रहे हैं क्योंकि मैं नहीं कह रहा है सर इंडिया के सविधान में लिखा हो कि GST एक ऐसा text है जो supply पर है अब supply में क्या cover होगा वो देखना पड़ेगा अब एक बर दुबारा से starting से फिर मेरे साथ हर बच्चा बोलेगा starting से क्या लिखा है GST नहीं गूट्स एंड शर्विसिस टेक्स को न GST बोल के चलो ठीक है अब यहां से बस मलें पूरा वर्ण मत बोलो इसको GST फिर आगे बोलो सर्विस सप्लाई तो दो बाते भी समझ मैं कि GST की definition exhaustive है और जो GST लगेगा वो सप्लाई पर लगेगा सप्लाई में क्या cover होगा वो बात का मैटर है बट लगेगा सप्लाई पर यह बात तो clear है सर MSQS बन जाएगा आपके exam में GST Labidon Sale, Entertainment, Service, Supply, All of the above बोल रहों, Sale पर नहीं लगता अगर Sale Supply में cover ना होता सर्वो तो Sale पर लगाना पड़ रहे है क्योंकि Sale Supply में cover है अगर कल Supply की definition के अंदर amendment आ जाएगी Sale बाहर निकाल दे, फिर Sale पर कहां लगेगा Sale का कोई वजूद नहीं है Sale का वजूद क्यों बना? Supply की बाहर से क्योंकि Supply में Sale कवर हो गया इसलिए Sale पर GST लगाना पड़ गया अगर Sale Supply में cover ना होता तो उस पर GST नहीं लगता ये बातों के लिए नहीं चलो अब आगे पढ़ते है GST means Any Tax on Supply of आगे पढ़ना कहा लिए है? जोर से बलो थोरा जोर से गुटस और सर्वीस और? एक बढ़ दुबारा से गुटस और सर्वीस और बोध एक बढ़ फिर गुटस और सर्वीस और बोध अब सुना जब 2017 के अंदर GST आया एक जुलज सतना को उस टाइम यूट्यूब पे मैंने 10 घंटे की GST की रिविजन क्लास डाली थी उसके बाद फिर मैंने 11 घंटे की भी डाली है और अभी कुछ ताइम पहले ही जिनके एक्जाम में भी लास्ट में गए है 35 रिविजन क्लास मैंने GST की डाली है अपने यूट्यूब पे अब मैं क्यूं बता रहा हूँ क्योंकि जब मैंने पहली बार GST आये न जब मैंने पहली बार 10 घंटे की GST की रिविजन क्लास डाली उस टाइम मार्केट में बहुत बड़ी प्रोब्लम क्रियेट हो गई कुछ लोगों ने कहा जी ये सेकेंड लाइन गलत है क्योंकि नया GST था लोगों के पढ़ने की इंटर्प्रेशन अलग अलग होती है और मार्केट में प्रोब्लिटिकेशन तो होती है और आप किसी के व्यूज को रोग नी सकते है तो जब मैंने रिविजन क्लास दी मैंने करें GST गुड्स पर भी है सर्विस पर भी है और दोनों पर भी है ठीक है क्योंकि लोग में साफ साफ लिखा है गुड्स और सर्विस और बोथ कुछ लोगों ने का रही है यह लाइन गलत है लोग लिखने में गलती हो गई लोग मेकर से लोग लिखने में गलती हो गई अब हर बाइस सी बात है बच्चा अलग-लग कई बार रिविजन क्लास देखता है तो बच्चा ने मुझे मैसिर किया कि सर यह लाइन गलत नहीं है नगरी गलत तो नहीं है, जे एस्ट गूरस पर भी है, सर्विस पर भी है, दोनो पर भी है, कह Hayap एक और लोगों ने इसको ऐसा इंटरPrete किया कि जब गूरस कवर कर दिया आ गए, और सर्विस कवर अब सुना ध्यान से मैं कहना क्या चाहता हूं सर अगर आप में language ध्यान से पढ़ी हो यहां का लिख है goods और service और both अब मेरे सवालों का आप जबाब दोगे मेरी दुकान एक मेरी दुकान है जी और मेरी दुकान है यह calculator sale करने की जहां सुना मेरी दुकान calculator sale करने की है मैं किस में काम कर रहा हूँ यह calculator क्या है goods है मैं goods में काम कर रहा हूँ मैं advocate हूँ यह advocate हूँ consultancy का काम कर रहा हूँ तो वो क्या दे रहा हूँ मैं service अच्छा यह calculator सिरफ goods में cover है एड़ोकेट वाला काम सिरफ सर्विस में कवर है आप जहां सुना आप एक सैलून के पास गए कटिंग करवाने के लिए ब्यूटी पार्लर के पास गए जा सैलून के पास गए अब सोच के बोलना आप में से एक बच्चा गया उसने का रही शेव करवानी है मुझे शेव करने वाला जो भी काम है वो क्या सिरफ शर्विस है जिरफ गुट साजा दोनों है इना सोच करण अगर मालनो मैं शेव करने वाला उसनी बच्चा मिर पास आया कहि intricra dovी कर रहा हुं यह शिरफ और बॉर मैं सिर्फ सर्वीस से सिर्फ सर्वीस है एक lados इस बचे जग आड़ सिर्फ सेंगोयर हैं और जोब लाइन बाकि सब किया एक और कई बचे की बचे दो ऐसे बैठें आज हम फिर ले माता दर्शन पाएंगे छोले पुड़ी का प्रशाद मिले क्लास के बाद कर यह सिर्फ सर्वीस है अच्छा नहीं मैं कह रहा हूं कि जिन्हों ने भी का है यह सिर्फ सर्वीस है आज के बाद अगर आप शेप करवाने की लग गए है और आपने उसे अगर फोम लगवाई अगर क्रीम लगवाई अगर फिर देख लेना आप है का सब क्या वो फोम नी लगा रहाए को किया वो क्रीम नी लगा रहा है किया वो शेव करने से पहले अबकि क्लीनिंग नहीं कर रहा है तो क्या वो गुर्ट्स नहीं है वो Bill उससी तो है अगर उसने शेव के 50 रुपे लिए तो सिरफ सर्विस के नी लिए उसने फोम भी लगाई उसके पैसे इंक्लूड है क्या कभी शेव वाला है कहता है कि भाई सा अगर फोम लगवाओगे तो तीस रुपे की है बिना फोम के तो आपकी 20 रुपे की पड़ जाएगी एक बच्चा कहता है वो में को वो क्या नाम उसका क्या कहते हैं फेशियल फेशियल हो गया मैंनी के और पैडी के और कई शीरी हो हिएर आप फेशियल के ऊपर वो लगाते क्रीन ह planted है लगाते नअ अब सोकिके वोखे लगा आ अपने बछेशियल कर दो बीना क्रीम के क्या बचारता रहे हाट रगता बस विदह directud से पानी का फीर रसरग ने पाने को करके रहे कर अरे आपने तो ख़ा बिना क्रीम के कर दो सोच के बोलना कहना क्या चाह रहा हूं यह सारे काम क्या हैं यह गूड्स एंड सर्विस दोनों हैं अब सोच के बोलना अगर इवन मेरा काम क्या बताओ मेरा काम जो कह रहे हैं जो कह रहे हैं मेरा काम गुट्स है जो कह रहे हैं सर्वीस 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 है और जो कह रहे हैं सर्वीस है अब जितने बच्चे कह रहे हैं कि मेरा काम सर्वीस है इन्हें बुक्स मत देना जी, बिना मुष्ट की क्लास ले लो, या बुक्स लेनी है, बड़ गुट सता है वो तो, समझ पा रहे हो, प्रोब्लम क्या हो रही है, अब जब बच्चों ने मुझे कहा कि सर, बोथ वर्ड गलत है, तो मैंने कहा कैसे गलत है, सर, बोथ वर्ड में वो काम कवर हैं, जो गुट से एंड सर्विसी से हैं, और नहीं, आज शादियों में कैटरिंग का काम होता है सर, आरे कैटरिंग का काम होता है न, आपने एक मुवी देख्योगी, कौन से मुवी है वो, बिटू पारी और शुती ककड, बैंड बाजा बार आप, है न, बैंड वाजा बारत एक मुवी है, उसमें वो, कौन है वो, रन्वीर सिंग और, हाँ, वो सारा याद है, पूरी बच्चे ने स्टोरी लिख रखे है, रनुष्का शर्मा, किस-किस मुवी देर कौन-कौन है, पूरी लिस्ट है बच्चा के बास, अर्या क्या अब और आपने सोचा कि हमें कभी याद करने हैं कि इसको रिवेजन नहीं करनी पड़ी, मैं भी सोचना है कि क्या कभी हम सुबह उठके याद करते हैं, रिमीर इसिंग और याद नहीं करते हैं और अगर है बीच साल के आद पूच लूँगा तो भी आपको आदोगा, उन क पढ़ाई करते हैं एक हफते एक बाद भाई सब याद ही नहीं आता है कुछ उसका रीजन है क्योंकि आप दिमाग से पढ़ते हैं इसलिए पढ़ रहे हैं और जिस तरह से आप मूवी देखते हो अगर सेम तरह से पढ़ाई करो मैं करहा हूं मतलब ही लाइफ में कर भूल जा मैं अपनी बात के ऊपर आता हूं और मूवी थी अनुष्का शर्मा और रन्वियस सिंग अब सोच के बोला उसमें उनका नाम था बिट्टू पाजी और शूती ककड मेरे काल से अनुष्का का नाम था शूती और बिट्टू पारी उसके अंदर नहीं काम क्या था इवेंट और इसकर वाने का अभ्यान सुना जो एक बच्चा कहते है सर बैच खतम उन्हें एक बाद पार्टी दोगे तो बिल्कुल कर लेंगे तो कैरा फिर सर कहां पर करों के पार्टी ना कर लेंगे ऐसा करेंगे वो गाना बजबादेंगे जुंगा गिरा रहे तो कैरा सर बहुत बढ़ी बहुत मजा आजएगा करें सब्सक्राइब खाने पिने का रिफ्रेश्मेंट मैं सब कुछ होगा टेंशन मत लेना चाहिए और मैंने इवेंट और बच्चों की पार्टी है तो कोई दिक्कत नहीं कर देंगे अब सोच के बोला क्या उसमें सिरफ खाने पिने का समा स्रवीस है ऐसा करो फिर बुट्स मां का हो इँ में रेसनाट में खाना कानbahn झाकने के लिए एव क्याओं और यह यह सर यह सरव यहां आम आप लो हाथ में कुछ है इस तो यह हूई नइन बट अगर हाथ में कुछ खाने का समान और फली में साने का समान होगा तो बोत वरट है अम मुझे अपना बोलति अच्च क्या GST सिर्फ गुट्स पर है सिर्फ सर्वीज पर है या दोनों पर है या किस-किस पर GST मुझे सोलो गूट्स पर है या नहीं?. इस शर्वаче पर और गूट्स और सर्वीज पर यस यह सहरी है नहीं अगर आप एयर राइन में जाते हो तो आज कल तो वैसे भी अगर आपने टिकट बुक कराई हो रेलवे की फ्राइट के आरट कल और पेस्पेसिटिक लिए पुछ रहे हैं वो कि उसमें खाना है इंक्लूड करवाना या नहीं करवाना टिकट के प्राइस में पूछ रहे हैं, अगर मालो 500 रुपे की टिकट है, अगर फूड इंक्लूड कराओगे, तो यह 700 रुपे की हो जाएगी, तो अगर मैंने 700 वाली ली, then goods and service, अगर 500 वाली ली, then only service, आपको भी चेक करना, टिकट बुक कराते हो, पूछते हैं, कि आपको इसमें लेना है नहीं लेना, ठीक है, मैं ये डाउट नहीं कहा रहा था, एक डाउट हो रहा ना चाहिए था, अगर मत्टी फैन कहाने को मिल रहा था, क्यों नहीं पिएंगे, ठीक है ठीक है, तो वो तो पूछ रहा है, हमने हाँ कर दी, तो काम ओपज कहा रहा है, ये पांट रही मेरे लग गई, किसी का डाउट नहीं है, चलो इधर सुनना ध्यान से, अब डाउट आना क्या चाहिए, सर्थ डाउट ही आना चाहिए, एक बात मिने बताना, गूट्स है, सर्विसीज है, और गूट्स प्लस सर्विसीज है, ठीक है जी, प्लीज ज्यान सुनना जी, सिरफ गूट्स है, कोई दिक्कत नहीं है, गूट्स वाला रेट लग जाएगा, I think question समझगी हो गया सिरफ service है service वाला rate लग जाएगा कोई दिक्कत नहीं है अगर goods and service है इन दोनों के same price charge किया इन दोनों का same price charge किया, इस पे rate कौन सा लगेगा कोश्चन समझे मागए मेरा कोश्चन ये है कि अगर मान लो जैसे मैंने बोला सैलून के पास आप गए उसमें goods भी है और service भी है तो अगर दोनों हैं उस दोनों में rate कौन सा लगेगा जी अब बताओ goods पे तो goods वाला rate लग गया service पे service वाला लग गया अगर goods और service दोनों है उस पे rate कौन सा लगेगा ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ मान लो आप सैलून के बाद शेव करवाने के लिए गए सैलून की service जो है ना उस service पे गौर्मेन ने rate बोला हुए 12% और जो form यूज कर रहा है वो उस पे rate है मान लो 8% उसने गारी शेव के ना 50 रपे लूँगा इस 50 पे GST कौन सा लगाऊ 8% से 12 से ये question आना चाहिए था आपका आप रेस्टरेंट में खाना खाने जा रही है पनीर की सबजी भी है दाल मखनी भी है फ्रेंच फ्राइस भी हैं पता नहीं किदरी चीज़ी आप खाते हो उन सब पर लग-लग rate है और सर्वीस पर लग-लग rate है और उसने बिल चार्च किया कंबाइन 4,000 पे गाऊ तो rate कौन सा लगाऊ ये question आना चाहिए था आप में से किसके घर में कभी शादी हुई है आसपरोस में रिलेटी में कभी किसी के घर में हुई हो हुई है कभी एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ किसकी थी फ्रेंड की शिच्टर की भाई की बड़े पापा के बेटे की मामा की किसकी हुई है हिवा माकि चलो, आप जिसने भी शाधी घर में होई होगी होई है एक बात न आप देखें, जब भी घर में शादी होती है इक बड़ासा टोके आता है घर में हाँ फलों का को जिसमें अलग लगताने के फलोते हैं मोना चिप्स भीडालते चिप्स भी डाल दिए चोकलेट भी डाल दी और बीच में बीच में आच्पेड़ा कर दिया इंफला घाण कर के पैक कर दिया कम से कम आईटम होती है और पचास आइटम के पचास पे रेट अलग अलग हैं जीएस्टी के और टोकरा जिसने बेचा उसने कहा रही है यह तो पूरा पैक टोकरा जो है ना यह पांच जार पे का है सबसे बड़ी प्रोब्लम उस 5000 पर जीएस्टी का रेट कौन सा लगा मिन पर समझ पार प्रोब्लम क्या रही है और मार्केट में आमाजोन हो गया फिलिपת कर हो गया यह मै बैस्ट कर दर करया है अगें एक स्टूडेंट ने मुझे बहुत प्राउड फिल कराया चोकलेट पर 20% GST है तो उसने का सर जैसे आपने क्लास में एक्जामपल देता हमने घर में शादी का टोकरा बनवाया तो जितने भी हमने चीजे एड की उसमें 5% था GST और चोकलेट पर 20% आपने बताया था और मेरे जीजा जी को मलद जीजु को चोकलीट पसंद रहा तो उसमें 2 चोकलेट दल्वानी थी और उस 2 चोकलीट के दल्वाने से पहले उस्त्रया सो अगंते हैं इस्साप्लाय को हम बोलते हैं mix फॉक्लाइप बलोगा माला उस दो चोकलेट सोर पे की वजह से पूरी वैल्यू पर थाइस परसंट जी अस्ट देना पड़ गया लोगों के बात पता ही नहीं होता है कॉंबो लेते जा रहे हैं यह नहीं ने वह कर डिए किस्रेट वाली Rainbow है कितना नुक्सान और लगया को सस्ता पड़ रहे हैं अपर देखांगा किया लग रहे हैं आप अगर घर में आपने गाला प्रेक्टिकली तो बनवाती है सारे पचास आइटम है पचास में ते कौन कौन से आइटम अगर एक आइटम भी 28% वाली आपने आड करनी ना पूरे टोकरे की वैली उपर 20% GST है आप सोचना अगर मालना वो टोकरा 5000 का है और उसमें 5% रेट लगत अब खुद देख लो अपनी जेव से अब 1200 पेक्टा देके आ रहे हो नो डाउट वो जाना उसके पास नहीं है जाना गौर्मेंट के पास ही है बड़ पड़े लिखे अनपड़ वाली बात होगी ना वही एक चोगले डैटकर वाली बस और यह नहीं बता उसका इंपक्ट क मिक्स अप्लाई टो ऑफाई आठ लगेगा और जहां अब जिया कमपोजीट मेट सप्लाई उर मिक्स यह यह रही ही입니다 यह होती है कि नस deansicon है against Calwoods सःष्ड़े प्लस गूर्स क्लीट का या तो या तो बूबूजट प्लस सर्विसका यह सर्विस प्लस goods का या service plus service का और single price charge हो रहा है तो government कहती है जो single price charge हो रहा है उसमें कुछ supply को हम mixed supply में cover करेंगे कुछ को cover करेंगे composite में अब ये composite means क्या मैं आपसे पूछता हूँ आख restaurant में खाना खाने जाते हो क्या 99% restaurant में goods and service दोनों एक साथ मिलते हैं नहीं मिलते हैं that is composite supply composite supply means क्या कि ऐसी supply ऐसा combination जो natural practical life में देखने को मिलता है mix supply means क्या जो जवर्दस्ती बना दिया भाईया tie plus में watch ये combo कैसे बना दिया भाईया क्या इन में रेशन है क्यों बना दिया क्योंकि sale बढ़ जाए और combo बनाने का reason ही क्या होता है और आप market में लेने जाओ face wash साथ में deal free देते हैं नहीं ले ना भाईय deal अरे सर free है और free वाला हम पहले ही लेते है आज कर हमारी mentality क्या है अगर मैं shampoo लेने के लिए market में गया एक रवा क्लिनिक प्लस है अगर दिख गया मुझे 25% free भाईया वो वाला देना दिमाग में क्या है 25% free है आपने कभी देखा होगा और normally हम जाएंगे जहां हमें दिख रहोगा ना buy one, get one, ये के साथ ये free ये के साथ way free वो हम जरूर उठाएंगे हमें लगता है free, आपको actually free नहीं होता सरो उसकी value कहीन है कई उसमें add होती है actually company sale बढ़ाना चारी आपनी सोचके बोला आपने कभी अगर मानलो face wash लिया साथ में deal free मिल गया, कि अपने deal गेर दिया आपने सारा खतम कर दिया चाहिए वो आज सक हमने कभी यूज ना किया हो हमको पसंद भी ना हो फिर भी हम एक बार तो लगा लेंगे क्यों free कि आइटम है अब आपको आपने सो लोग में से 10 लोग क्या से होंगे जिनको बढ़िया लगा होगा, और यार सही है यार अगली बार में वो डियो लेने के लिए जाएंगे वो क्या बोलेंगे यह उस कंपनी का डियो देना सेल बढ़ गई ना उनकी इसको बोलते हैं मिक्स अपलाई वाला ऐसा कॉम्बिनेशन जो बना दिया गया अपनी मर्जी से जवरदस्ति और सिंगल प्राइस चार्ज कर ले है तो गॉर्मेंट करिया भाया, अगर तुमने जवरदस्ति कॉम्बो बनाया है तो हमारी बात भी ध्यान दे लो कि पूरी वेल्यू पर हाइस टेट वाला जीएस टी लगाएंगे फिर और हाँ अगर कोई ऐसा कॉम्बो है जो मार्किट में चलता ही कॉम्बो है टीचिंग का काम क्या साधन बुक्स मिलती है ने मिलती है यह कॉम्पोसेट अप्लाई है शेव वाले क्पास अगर कटिंग महले शेव वाले के बास अगर जाओ गए साथ में फोम लगाएगा निघाएगा लगाएगा लगाएगा फिल एक बचकात मैं तो घर से लेप्टोप बैग मिलेगा साथ में यह सप्लाइज होते हैं कॉम्पोसिट सप्लाइज आपने कभी इमेज़ी सोचा नहीं होगा ना इस चीज को क्योंकि लेप्टोप पे रेट अलग होता है लेप्टोप के बैग साथ फ्री मिला सिंगल प्राइस दिया हमने उस पे जो लेप्टोप का रेट लगेगा हैं मेरे सखेंग साया होगे करने के लिए सिक रेट लगेगा में टेलीवीजन के दुकान पे टेलीवीजन लेने के लिए गया था मेदा अश्राइज के लिए फ्रहें ऐसे सप्लाई कोण सी है यह सोच के बोलना क्या सब यह सब्सक्राइब इस एक जोग याट भुण आज आज कि आगे मोमो वाले के पास जाओ क्या बोलुका पिश है पर यह प्लीज चट्नी चट्नी देदधो फैसा दो प्लीज उन्स देदे जाने फ्री उन्लाटी उ से मंदी रहा अंदर थोड़ी जटनी दालो प्लीज भाई अरह गोलगप्पे प्लस गोलगप्पे का पानी क्या सप्लाइए और साथ में सूखी पापड़ी ना लाया को मिक्स अपलाई है लक्षमिनगर में मिलती है बस वो कभी हल्दी राम पर आके बोल ना एक सूखी पाप पर देता है का से आयवा भी है क्योंकि वह हमको यहां मिलती है तो हम सूखने की और सुखी पापड़ी दे रहे हैं आपको नहीं तो पूरे इंडिया में नहीं मिलती है ऐसा कही ठीक है तो मेन मैं कहना क्या चाहता हूं कि आज GST में कई तरह की सप्लाई है सिरफ गोड़्स की भी है सिरफ सर्वीस की भी है और कॉंबिनेशन भी और जहां कॉंबिनेशन होगा बस वहां हमें अइडेंटीफाई करना होगा कि वो सप्लाई कॉंपोजिट में कवर है या मिक्स में कवर है तो आप समझ चुके होगे कि GST में पढ़ने का कितना कुछ है कि जो चीड आपने कभी observe नहीं की वो observation में आएंगी यह जो हमने कभी सोची नहीं वो हमें सोचने पर मजबूर करेंगी कि हमने सोचा क्यों नहीं आज तक ठीक है रही तो वसे लास्ट लाइन पर आ रहा हूं इस लाइन को टच करके छोड़ दूँगा डीटेल में करेंगे मंडे की क्लास में ठीक है और मंडे हमारी लास्ट बेसिक क्लास है देन फिरम चैप्टर बन पर आएंगे उसने बोला शराप पे जीएस्टी लगेगा आप बताते नहीं यार मुझे ने मैं कई बार ना गलत बोलूँगा और आपको सही करना पड़ेगा इस सराप ने गलत बोला है उसने बोला शराप पे जीएस्टी लगेगा या नहीं लगेगा इंकल्यूड्स है या एक्सेप्ट है मतलब नहीं लगेगा गोर्मेंट कह रही है कि जीएस्टी हर गूड्स पे लगेगा हर सरवीश पे लगेगा उसकी सप्लाई पे लगेगा बट अलकोहलिक लीकर for human consumption उसकी सप्लाई पर निलगेगा अज़ा गोर्मेंट ने क्या बोला एक बार देखके बताना और कोशन पुछूँ शराब पर GST नहीं लगेगा या शराब पर कोई भी टेक्स नहीं लगेगा जी एस्ट नहीं लगेगा हम जी एस्ट की डेफिशन पढ़ रहे है इस कि जो शराब पर पहले टेक्स लगते थे आज भी वह लगेंगे उसका reason क्या है क्यों शराब बाहर निकाली यह जानने वाली बात भी तरह समझो आज के लिए कि GST हर गुड्स पर है हर सर्विस पर है अच्छा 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 अपको बता हो चोकलेट में लीकर कंटेंट होता है न मेडिसीन में अज लीकर कंटेंट होता हैं होमियोपेफिक मेडि aq मेडिसून उसमें लीकर पहुत अहां उसमें लीकर कंटेंट होता है अच्छा क्या यह व्ह सारे घ्रेक भाहर निकाल्रे हैं अलकोहोलिक लीकर फोर हीूमन कंजمशंचन हार पिए कम पी सकते हैं के ऑंदर के च्छी क्लीनिंग हो जाएगी लगोरिशव के रिसम हो जो आपको ये आप धू को मिलती है जो बहुत लोग उन्दर वह सब बार सब में कर भशान content है चोकलेट लिकर कंटेंट है कई गूड़ स्रेश में लिकर आट डियो है पर्फ्यूम है उसमें लिकर आपको देखना उसके बिछे क्या इंग्रेंट उसमें आपको दिखी जाएगा रिकर मीं समझंग निकर मींस आपने देखे हुंगे बाहर किसने शराब के दुकान देखिए लाई कर छोप किसने ने देखी है सर मिलियों क्या उट ऑफ ही इसक आषिवा स्राब की दुकान हां थे अलेक לפ ना नहीं पाट भी मराbies लेक्षिद कभीए सब्सक्राइब औहुंत हमार्किट में तो नियों कर लेकितने में हैं तो लेकर शो मैंने पहली बार सुना कि आप नहीं लीघे नियों良ग तीविपर मूवीज म呢 कहीं भी हमला देखिए ना से 2017 यह तो है कि होती है कि मैं कई बार है बार कि या आ चल रहा है पेट्रोल पिनिया घेस्टी लिकर पे तो यहीं से बाहर निकाल दिया क्या चीज़ है और यह आहरे हैं और अचोआ हो jrt क्यों थे को अच्छे को यह चेएन पैट्रोल पे जेट्स्टि नहीं हो तो वह बह Bohu Mai लिए और प्रु Δ Means है उसका थे केट्रोल पर बहुत टेक्स इसलिए जेटीन ये कि जो Licker Market ने मिल रही है, प्यूर जो Licker है, उस पर government ने GST अभी लगाया या निया गौर्मेंट के लिए उस पर GST नहीं है, एवल आपकी जानकारी के लिए बतादू, जीएस्टी अभी नहीं है और कभी भी नहीं लगेगा बट पेट्रोल पे जीएस्टी अभी नहीं है बाद में लग सकता है उसका रीजन है तो उसकी डिसक्रिशन हम नेक्स ट्लास में करेंगे बटाज यह सुनके जाना कि आज हर गुर्स पर जीएस्टी है हर सर्विस पर जी तिये बड़ एल्कोहोलिक लीकर पर जीएस्टी नहीं है लीकर की जो वैल्ली होगी उस पर जीएस्टी अप्लीके बला करेंगे दुबारा बोल रहा हूँ मैँ नहीं कहा कि इस पे कोई भी टेक्स नहीं है मैंने यह कहाए GST नहीं है बाकि जो भी टेक्स होंगे चाहिए वो एक साइज होगा वैट होगा CST होगा जो भी उस पर लगते होंगे वो लग जाएंगे बर उस पर GST अप्लीकेबल नहीं होगा बस यह पात्यान देना जी ठीक है रही एक पर फ़र वर से लास्ट और बोड एकसेप्ट टेक्स ओन सप्लाई ओफ एलकोहलिक लिकर फोर हुमन कंजम्शन उस पर GST अप्लीकेबल नहीं है ठीक है रही तो यह पाइंट बस आपने एक पर पढ़ने है आज ठीक है बाकी कल की क्लास में अलकोहलिक लिकर पर GST क्यों नहीं है उसको डिसकस हमारी बेसिक लास्ट क्लास है टात फिर चैप्टर नंबर मला क्लास नंबर फॉर से चैप्टर नंबर बन अम पूल मन्डे कल तो संडे ना मंदे टू सैटेड़े हमारी क्लास होगी ठीक है मंदे टू सैटेड़े 7.30 टू 10.30 जी आपको बताwnjob, उसको नॉर्मल रेम बोलते हैं टेक्स हईवन कंट्री आप एक वर्ड सुन Rankा टेक्स हेवन, टेक्स हईवन मीनज जहाँ पर टेक्स नहीं है बाट इंकम पर टेक्स नहीं है अरफ पर बाकि ओर कई सारे टैक्स है तब ही तो कहते हैं developed country और developing country जब company ओर डिवलप हो चुकी है मलब वहाँ पर उनको income tax लगाने तक आज दुबाई हो गया और मोरिश्यस हो गया आज सिंगापूर हो गया ऐसी कई country है जहाँ पर tax government ने खतम किया हो है और तभी मैंने क्या वोला कि जब भी tax evasion होगी आप कभी भी देखने न उस case को पढ़के उन्होंने route यही उस किया होगा ठीक आज नहीं वहाँ तो tax है क्या चीन है उसका reason है आपको बताऊंगा कि वहाँ पर income tax नहीं है बट गवर्में ने ओरड़ी कही न कहीं दूसरे tax और लगा रखे और कहने को क्या बोल रहा है कि हमारी country में tax नही उसके साथ ही मैं connect करूंगा double taxation avoidance agreement एक chapter है आपको वहाँ पुता लग जाएगा है ठीक है री चलो री तो फिर बाकी मुलाकात करते हैं मंडे को same time same जगा ओके री बाई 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 टाटा थेंक्यू सो मच जहीं